सबसे पहले तो ये देख लो कि सर्किल होता क्या है। I guess ये तो सबको पता होगा, छोटे क्लासेस में आप पढ़ ही लेते हो दैट सर्किल बेसिकली एक फिगर होता है, एक ऐसा फिगर होता है जिसका एक सेंटर से डिस्टेंस सेम रहता है। मतलब circle is a figure of all points which are equidistance और are at the same distance from the centre. Circle एक, एक, ऐसा, एक ऐसा फिगर होगा जो कि सेंटर से बराबर दूरी पे हमेशा रहता है उसका सर्कमफ्रेंस, ठीक। तो ये एक सर्किल है। सर्किल के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं? बेसिकली एक रेडियस होता है, एक डायमीटर होता है, एक क्या कई डायमीटर रेडियस होते हैं, लेकिन हाँ एक चीज़ उसके अंदर रेडियस हो सकती है। रेडियस क्या होती है? सेंटर से सर्कमफ्रेंस तक का डिस्टेंस। फिर उसके बाद एक ऐसी लाइन बनाओ, एक ऐसी लाइन बनाओ जो सेंटर से पास होती हुई जाए और सर्कमफ्रेंस तक जाए। तो मतलब रेडियस का आप डबल कर दोगे तो वो क्या बन जाएगा? वो बन जाएगा डायमीटर। अब डायमीटर मतलब सेंटर से हट के आप कोई और लाइन बनाओगे, सेंटर्स के अलावा, सेंटर के अलावा कोई और आप सर्किल के अंदर अंदर लाइन बना दो, उसको हम कहते हैं कॉर्ड, उसको हम कहते हैं कॉर्ड, ठीक। फिर अगली चीज़, अगर मान लो किसी कॉर्ड को ही तुम एक्सटेंड कर दो इधर और इधर, कॉर्ड को ही अगर एक्सटेंड कर दें हम आगे पीछे, तो कॉर्ड क्या बन जाएगा? Chord will become a secant. I hope इतना क्लियर हो गया होगा। फिर इसके बाद अगर हम सेकेंट को ही थोड़ा और बाहर की तरफ बनाएं, मतलब एक लाइन और बाहर बनाएं जो कि सर्किल पे सिर्फ एक पॉइंट पे टच करे, मतलब कोई एक ऐसी लाइन बना दें जो सर्किल पे सिर्फ एक पॉइंट पे टच होती हुई जा रही हो, सो इसको हम कहेंगे टेंजेंट। सबसे बाहर जो लिखी हुई है ये है टेंजेंट, ठीक। तो ये हो गया टेंजेंट हमारा, ठीक है। सो इतनी चीज़ें होती हैं एक सर्किल के अंदर। और ये आर्क हो गया, आर्क का मतलब होता है आप सर्कमफ्रेंस का थोड़ा सा पार्ट ले लो तो इसको आर्क कहते हैं। सो बेसिकली ये सारी सर्कल्स के बारे में हैं चीज़ें। सर्कल्स के अंदर इतनी चीज़ <clears throat> इतनी चीज़ें यूज़ होती हैं। अब इनमें से कोई भी चीज़ आपके क्वेश्चन में आ सकती है, कोई भी चीज़ वो बता सकता है क्वेश्चन में, तो एटलीस्ट आपको इन टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए कि कौन सी चीज़ क्या होती है। अब मान लो किसी क्वेश्चन में आ, कोई टर्म आ गया, सेकेंट आ गया, आपको पता ही नहीं है सेकेंट क्या होता है, तो कैसे आप उसको बनाओगे फिगर में, कैसे क्या सॉल्व करोगे। तो बेसिकली आपको इतनी चीज़ों के बारे में नॉलेज होना चाहिए कि रेडियस क्या है, डायमीटर क्या है, कॉर्ड क्या है, सेकेंट क्या है और टेंजेंट क्या है, करेक्ट। तो इतनी चीज़ें हैं, आप I guess इस फिगर को देख के समझ गए होगे, सबका डेफिनेशन देखने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज डेफिनेशन नहीं पूछा जाता है। आपको पता होना चाहिए कि ये सारी चीज़ें क्या हैं, बट इसका डेफिनेशन नहीं आएगा, ठीक। Harshit Raj sir, I want to let you know that I literally love your channel. Thank you बेटा, thank you, thank you so much. Sir two minutes, let me just copy this diagram. ठीक है बेटा, कॉपी कर लो। Sir I want to let you know, thank you Harshit. Sir ratio and proportion कब होगा? आस्था, और रेशियो एंड प्रपोर्शन मैं कोशिश करता हूँ जल्दी ही होगा। एक बार जो टॉपिक्स चल रहे हैं वो ख़त्म हो जाएं, उसके बाद जो आप टॉपिक बोलोगे वो टॉपिक होगा।
गाइस जितने भी लोग इस चैनल पे हो, इस LiveStream से जुड़े हो, प्लीज़ इस LiveStream को लाइक ज़रूर कर देना एंड सब्सक्राइब भी कर देना, बिकॉज आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो। मैंने अभी जल्दी में अपना एनालिटिक्स देखा था यूट्यूब का, तो उसमें 70% लोग अनसब्सक्राइब थे। अब उसको मैं खोल नहीं सकता अभी इस समय। 70% लोग अनसब्सक्राइब थे, मतलब इतने लोग हैं वीडियोस देख लेते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं। Only 30% people subscribe to my channel. ये सब्सक्राइब रेट है मेरा इस समय का। 30% लोग सब्सक्राइब करते हैं, 70% देख के ऐसे ही चले जाते हैं। तो कोशिश करना अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, और साथ में अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक भी कर देना, ठीक। सो आई होप डायग्राम बन गया होगा अभी तक। आर्यन सर जी प्रणाम, प्रणाम बेटा, प्रणाम, राम राम। चलो अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं। सो, पहली हमारी, अ, ट्रायंगल, उसकी सर्किल की एंगल प्रॉपर्टी जो है वो है ये। फर्स्ट प्रॉपर्टी हमारी है ये, ठीक। चलो अभी इस प्रॉपर्टी के बारे में डिस्कस करते हैं कि ये क्या है। सो फर्स्ट प्रॉपर्टी जो हमारी है ये क्या कहती है, देखो ये कहती है the angle that an arc of a circle subtend at the centre. मान लो एक आर्क हमने लिया इस सर्किल पे और हमने क्या किया, जैसे मान लो यहाँ से लिया हमने पॉइंट एक और यहाँ से पॉइंट लिया और हमने एक एंगल बना दिया सेंटर पे। सेंटर मान लो हमारे यहाँ पे है, तो हमने सेंटर पे एक एंगल बना दिया। तो ये सेंटर पे एंगल जितना भी होगा is double, is double that which it subtends at any point on the remaining part of the circle. ठीक, अगर इसी सेम सेगमेंट से, ऐसी सेम आर्क से आप कहीं पे भी सर्किल पे एक और एंगल ऐसे बना दो, तो जो ये एंगल आएगा, अगर ये एंगल x होगा तो सेंटर पे बनने वाला एंगल 2x होगा। बेसिकली ये कहती है ये प्रॉपर्टी। सर प्लीज़ जीएसटी पे भी एक वीडियो बना दीजिए। ठीक है, ठीक है, जीएसटी भी बनाते हैं। देखो तो बेसिकली ये सिंपल सा एक थ्योरम है जो ये कहता है, ये प्रॉपर्टी ये बताता है कि एक सर्किल के अंदर अगर हम दो एंगल्स फॉर्म करें एक सेंटर पे, ये मान लो इस सर्किल का सेंटर है, सेंटर है टू, तो ये मान लो सेंटर है और ये मान लो इसका सरकमफ्रेंस है। सरकमफ्रेंस पे कहीं भी अगर हम कोई दो सेम पॉइंट्स लें, जैसे मान लो ए बी, कोई दो पॉइंट्स हमने लिए, उससे एक सेंटर पे सर, हमने एंगल बना दिया, ये वाला जो सेंटर पे ये एंगल दिख रहा है आप लोग को ये, और एक एंगल हमने क्या किया, फिर उन दोनों सेम पॉइंट से सरकमफ्रेंस पे बना दिया, तो वहाँ पे जो एंगल बनेगा, सरकमफ्रेंस पे जो एंगल बनेगा, सेंटर वाला एंगल उस सरकमफ्रेंस वाले एंगल का डबल होगा। सो बस ये बेसिक सा प्रॉपर्टी है, ठीक। चलो इसके बाद अभी हम लोग देखते हैं second property, and second property है ये।
सो सेकेंड प्रॉपर्टी है ये, angles in the same segment of a circle are equal. So same segment में बनने वाले एंगल्स जो होते हैं वो इक्वल होते हैं। ये क्या है, देखो जैसे मान लो हमारे पास एक एंगल है कुछ इस तरह, हमने दो पॉइंट्स यहाँ पे लिए, एक ए पॉइंट और एक बी पॉइंट, और हमने क्या किया, एक एंगल बना दिया ऐसे, ए और बी से ऐसे लाइंस हमने बनाई और एक एंगल यहाँ बना दिया ये, ठीक। फिर हमने क्या किया, फिर से इन्हीं दोनों पॉइंट्स को लिया, फिर से इन्हीं दोनों सेम पॉइंट्स को लिया, ए बी को पहले हमने ऐसे ज्वाइन किया, फिर हमने सेम पॉइंट्स को लिया और एक और एंगल मान लो बना दिया कुछ इस तरह, ध्यान से देखना। फिर हमने इन्हीं दोनों पॉइंट्स को लिया और हमने एक और एंगल ऐसे बना दिया ये, ठीक। तो ये जो एंगल होगा और ये जो एंगल होगा, ये दोनों ही एंगल्स क्या होंगे, सेम होंगे। अगर इसको मान लेते हैं P, इसको मान लेते हैं Q, so angle P is equal to angle Q। ऐसा क्यों है? बिकॉज ये प्रॉपर्टी हमें यही बताता है कि एक सर्किल के अंदर अगर हम दो एंगल्स बनाते हैं सेम सेगमेंट में, सेम सेगमेंट का मतलब सेम पॉइंट्स का यूज़ करके, ए बी को लिया उससे एक एंगल बनाया, फिर ए बी को लिया, फिर दूसरा एंगल बनाया, तो सेम दो पॉइंट्स का यूज़ करके अगर हम सरकमफ्रेंस तक ले जाके एक एंगल बना रहे हैं सर्किल के अंदर, सो वो दोनों एंगल्स के वैल्यू क्या होंगे, सेम होंगे। या फिर इसको अगर आप, अ, एक लेमैन की लैंग्वेज में समझना चाहो तो कहीं भी सर्किल के अंदर, सर्किल के अंदर कहीं पे भी दो पहाड़ हैं इस तरह, एक पहाड़ ये, एक पहाड़ ये, तो कहीं ना कहीं अगर दोनों पहाड़ का बेस सेम है, अगर दोनों पहाड़ का बेस सेम है ये, तो कहीं ना कहीं ये ऊपर के दो जो टॉप्स के एंगल होंगे ये सेम होंगे। दो पहाड़ हैं, कहीं पे भी दो पहाड़ दिख जाएं सर्किल के अंदर तो ये और ये एंगल सेम होगा। आप ऐसे समझ लो अगर समझना चाहो तो लेमैन की लैंग्वेज में, ठीक है। तो बेसिकली सर्किल के अंदर अगर हम दो सेम दो एंगल्स बनाएं एक सेम सेगमेंट में, तो वो दोनों एंगल्स बराबर होते हैं। तो ये है आपका सेकेंड प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल्स। फिर इसके बाद ट्रायंगल, अ, सॉरी, एंग, हम सर्किल का थर्ड एंगल प्रॉपर्टी देखते हैं। मेरे से बार बार ट्रायंगल निकल रहा है। अब हम देखते हैं सर्किल का थर्ड एंगल प्रॉपर्टी, ठीक है। तो थर्ड एंगल प्रॉपर्टी क्या है, वो है ये। सो थर्ड प्रॉपर्टी ये कहता है that angle in a semi circle is a right angle. Angle in a semi circle is right angle. इसका क्या मतलब हुआ, देखो मान लो हमने क्या किया, एक सेमी सर्किल लिया, इस सर्किल को हमने सेंटर से ऐसे कट कर दिया, एक हमने डायमीटर ऐसे खींच दिया जो सेंटर से होके जा रहा है। So basically this diameter is dividing this circle into two halves. ये स-, अ, जो डायमीटर है बीच से बना, अ, हमने ड्रॉ किया है, ये क्या कर रहा है, ये इस पूरे सर्किल को दो हाफ्स में ड्रॉ कर, अ, मतलब डिवाइड कर रहा है। सो जो ऊपर का ये हिस्सा है, ये हाफ, ये क्या है, इसको हम कहेंगे सेमी सर्किल, आधा सर्किल ही कहेंगे इसको, सेमी सर्किल कहेंगे। अगर हम इसके अंदर कोई एक एंगल बनाएं, लाइक हमने ये पॉइंट लिया और ये पॉइंट लिया, ये पॉइंट और ये पॉइंट, और यहाँ पे इसको पॉइंट ए मान लेते हैं, इसको पॉइंट बी मान लेते हैं, और इन्हीं दो पॉइंट से हमने कहीं पे भी कोई एंगल बना दिया, मान लो ऐसे बना दिया हमने, तो जो ये वाला एंगल होगा, ये वाला, ये एंगल होगा 90 degree. So this, this is the property that angle in a semi circle is right angle. अगर हम आधे सर्किल में कोई एक एंगल ड्रॉ करते हैं, कोई एक ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं, तो उसका जो ये एंगल होगा ये हमेशा 90 डिग्री होगा। सो, कोई भी सेमी सर्किल हो, सेमी सर्किल मान लो ऐसा है, उसके अंदर कोई भी तुम एंगल बना दो, चाहे यहाँ से बनाओ ये भी 90 होगा। सेमी सेमी सर्किल लिया हमने ऐसे और उसके अंदर हमने ऐसे एंगल बना दिया इस तरह, तो ये भी 90 होगा। तो सेमी सर्किल के अंदर कोई भी एंगल बनाओगे वो आपका 90 डिग्री होता है। सो बेसिकली ये है आपका third property. So I hope third property भी समझ गए होगे आप लोग। Sir what are layman's language? बेटा लेमैन्स लैंग्वेज मतलब एक नॉर्मल आदमी की भाषा में। लेमैन मतलब चलने वाला आदमी जो नॉर्मल लाइफ जी रहा है, उसको कुछ नहीं पता पढ़ाई के बारे में, उसको अगर आप समझाना चाहो तो उसको बोलते हैं नॉर्मल लेमैन्स लैंग्वेज, आम आदमी की भाषा में। ठीक, अभी हम लोग देखते हैं फोर्थ सर्किल का प्रॉपर्टी। अब यहाँ से शुरू हो जाएंगी दूसरे टाइप की properties, that is cyclic property. यहाँ से आपका प्रॉपर्टीज़ का हेडिंग चेंज हो गया, साइक्लिक प्रॉपर्टीज़ आ गया। साइक्लिक प्रॉपर्टीज़ क्या होते हैं? The properties which are related to cyclic quadrilateral. So what is a cyclic quadrilateral, पहले ये देख लो। मान लो एक सर्किल है और सर्किल के अंदर हम एक चार साइड्स वाला फिगर ड्रॉ कर दें, तो इसको हम कहते हैं, this is called, this is called cyclic quadrilateral, cyclic quadrilateral. तो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के अंदर जो प्रॉपर्टीज फॉलो होंगी उनको हम कहते हैं साइक्लिक प्रॉपर्टीज। आई होप इतना समझ गए होगे इतना। चलो अब देखो ये वाली प्रॉपर्टी क्या कहती है, opposite angles of a cyclic quadrilateral are supplementary. So opposite angles of a cyclic quadrilateral are supplementary. हमने क्या किया, मान लो इस सर्किल के अंदर हमने एक क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ कर दिया इस तरह, ये क्वाड्रिलेटरल हमने एक ले लिया इस तरह, तो ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे नाम दे देते हैं साइड्स को, वर्टिसेस को, ए बी सी डी। अब देखो ये प्रॉपर्टी ये कहती है कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के जो ऑपोजिट साइड्स हैं वो सप्लीमेंट्री होते हैं। जैसे मान लो ये हमारा एंगल ए हो गया, इसके ऑपोजिट कौन मिलेगा हमें, इसके ऑपोजिट मिलेगा सी एंगल। ठीक, तो यहाँ पे हमें दिख रहा है that angle A plus angle C, अगर इन दो ऑपोजिट एंगल्स को हम ऐड करते हैं तो इनका हमें सम मिलेगा 180 डिग्री। सप्लीमेंट्री एंगल्स वो एंगल्स होते हैं जिनका सम 180 होता है। तो बेसिकली ऑपोजिट एंगल्स जो आपके क्वाड्रिलेटरल के होंगे, इस क्वाड्रिलेटरल के होंगे, वो क्या होंगे, सप्लीमेंट्री होंगे। सो आई होप ये चीज़ समझ गए होंगे आप लोग। अभी देखो एक और यहाँ पे सप्लीमेंट्री रिलेशन बन सकता है, दैट इज़ अगर हम ये वाला एंगल ले लें तो इसके ऑपोजिट कौन सा एंगल है, डी वाला।
तो हम कह सकते हैं also angle B plus angle D ये भी क्या होगा 180 डिग्री, बिकॉज ये प्रॉपर्टी हमें बता रहा है that the opposite angles of a cyclic quadrilateral are supplementary. I hope ये चीज़ समझ गए होंगे कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के अंदर जो ऑपोजिट एंगल्स होंगे उनका सम होगा 180 डिग्री। सो यही हमें प्रॉपर्टी ये बता रहा है। Sir LiveStream on section formula, section formula पे, सेक्शन फार्मूला के ऊपर मैं पूरा वीडियो एक बना चुका हूँ, आप चाहो तो देख लो उसको, बट LiveStream देखते हैं अभी आगे जाके कुछ टाइम बाद हम लोग कर सकते हैं, अभी तो नहीं। चलो इसके बाद अभी देखते हैं अगला हम लोग प्रॉपर्टी। आई होप ये वाला प्रॉपर्टी समझ गए होंगे, ये सिंपल सा प्रॉपर्टी है। अब यहाँ के बाद इसके बाद हम लोग देखते हैं अगला साइक्लिक प्रॉपर्टी। साइक्लिक प्रॉपर्टी सिर्फ दो हैं, एक तो ये वाली, ये वाली बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर आपके क्वेश्चंस में इसका यूज़ होगा। इसके बाद सेकंड हमारी जो प्रॉपर्टी है वो है ये, second is the exterior angle of a cyclic quadrilateral is equal to the opposite interior angle. अब ये प्रॉपर्टी है कुछ ऐसी, देखो अब ये एक्सटीरियर एंगल की बात कर रहा है। जैसे मान लो हमारे पास एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है कुछ इस तरह, कुछ ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हमने बना लिया ये, और इस साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में हमने एक एक्सटीरियर एंगल ले लिया, ये, ये हमारा एक्सटीरियर एंगल हो गया, ठीक है। तो the exterior angle of a cyclic quadrilateral is equal to the opposite interior angle. So अगर हम इस एक्सटीरियर एंगल के लिए ऑपोजिट इंटीरियर एंगल देखें तो वो कौन सा होगा? अगर इस एक्सटी-, इस एक्सटीरियर एंगल के लिए हम ऑपोजिट इंटीरियर एंगल्स देखें तो इंटीरियर ऑपोजिट एंगल हमें मिलेगा ये, बिकॉज इस एंगल के ऑपोजिट कौन सा है, यही तो ऑपोजिट मुझे दिख रहा है। सो एक्सटीरियर एंगल ये रहा, this is exterior angle and opposite interior angle हमें मिलेगा ये ऊपर वाला ये। सो थ्योरम ये कहता है, प्रॉपर्टी ये कहता है कि जितना भी वैल्यू इस एक्सटीरियर एंगल का होगा, इस साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के एक्सटीरियर एंगल का जितना भी वैल्यू होगा, मान लो ये आपका, अ, 120 डिग्री हुआ, जितना भी हुआ, उतना ही सेम एंगल आपका ये वाला साइड भी होगा। सो ये आपका ये प्रॉपर्टी कहता है। आई होप ये भी समझ गए होंगे, आसान है ये। अभी इसके बाद आते हैं अगली प्रॉपर्टीज़ पे। देखो प्रॉपर्टीज़ सारे आसान हैं, अगर बिट बाय बिट देखा जाए सारे प्रॉपर्टी कोई मुश्किल नहीं है, बस मेन चीज़ है क्वेश्चंस में उनको लगा पाना। अभी क्वेश्चंस भी हम लोग देखेंगे, थोड़ा सा वेट करो, बस आने वाले हैं क्वेश्चंस। अभी इसके बाद देखते हैं हम लोग टेंजेंट एंड सेकेंट प्रॉपर्टीज़, ये भी छोटी-छोटी हैं, देख लेते हैं जल्दी से। So tangent and secant properties, property का हेडिंग फिर चेंज हो गया। अब जो प्रॉपर्टीज़ हम देखेंगे वो टेंजेंट और सेकेंट से रिलेटेड होंगी। सो फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या कहती है, the tangent at any point of a circle and the radius through the point are perpendicular to each other. मतलब अगर हम एक सर्किल का रेडियस ड्रॉ करें और इस सर्किल का हम टेंजेंट ड्रॉ करें, टेंजेंट एक ऐसी लाइन होती है जो सर्किल को एक पॉइंट पे टच करके जाती है, कुछ ऐसी, ठीक है। ये हमारी टेंजेंट हो गई, ये हमारी टेंजेंट हो गई और ये हमारी रेडियस हो गई। सो थ्योरम ये कहती है that at any point the tangent at any point of a circle and the radius through the point, ये टेंजेंट है और इस ये रेडियस, अ, हमने बना ली है टेंजेंट को टच करती हुई, तो हमेशा टेंजेंट और रेडियस के बीच का जो एंगल होगा that angle will always be 90 degree. ये बताती है ये theorem that the angle between the radius and the tangent is always 90 degree. ये थ्योरम हमें यही बताती है। Sir, if we understand all the theorems we can also do the proofs. Sir, mathematics is not boring or a thing to fear, it's just beautiful. By the way, you are very decent and your explanation is good. Uh, Ayush Roy, thank, uh, sorry, Ayash Rai, thank you. And आप सही बोल रहे हो, मैथ्स इतनी बोरिंग नहीं है जितना लोग समझने लगते हैं। अगर मैथ्स समझ के पढ़ो तो बहुत अच्छी है, ठीक है। और हाँ, प्रूफ हम लोग अगर इसको समझ लें तो प्रूफ कर सकते हो, उसकी कोई दिक्कत नहीं है, बट आपके सिलेबस में वो नहीं है, तो ऐसी चीज़ अभी मत पढ़ो एटलीस्ट एग्ज़ाम के जस्ट पहले, जिसको पढ़ के आपको एग्ज़ाम में कोई बेनिफिट ना मिले। पढ़ने के लिए आप इंटरेस्ट के लिए पढ़ सकते हो, बट अगर आप उस, अ, उसका एग्ज़ाम में आपको कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है तो आप उसको क्यों बेकार में पढ़ो। तो प्रूफ्स आपके कोर्स में नहीं है अभी के लिए, तो उनको आप चाहो तो इग्नोर कर सकते हो, बट आपका इंटरेस्ट है अगर तो आप इंटरेस्ट के थ्रू पढ़ लो, इंटरेस्ट के लिए पढ़ लो, but exam point of view से प्रूफ्स नहीं आने वाले वहाँ पे, ठीक। चलो इसके बाद अभी हम लोग देखते हैं सेकंड, सेकंड इन नेक्स्ट, मतलब इसका टेंजेंट एंड सेकंड प्रॉपर्टीज का सेकंड है, बट ओवरऑल आपका सेवेंथ प्रॉपर्टी है ये। इसके बाद अगला प्रॉपर्टी है ये seventh property. From any point outside the circle two tangents can be drawn and they are equal in length. मतलब ये कि अगर हम outside the circle, outside the circle एक पॉइंट लें और इससे दो टेंजेंट्स ड्रॉ करें, एक ये टेंजेंट हमने ड्रॉ कर दी एंड ये टेंजेंट थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, एक मिनट, स्ट्रेट लाइंस हाथ से बनाने में देखो दिक्कत तो आती है, आप लोग समझते होगे। अभी हम लोग दूसरा टेंजेंट कुछ बना लेते हैं ऐसे, एंड पॉइंट में खिसका के ये ले लेता हूँ। ये मान लो हमारा पॉइंट है पी, ये पॉइंट है, बड़ा सा मैंने मोटा सा बना दिया पॉइंट, ये ये पॉइंट है एंड हमारा टेंजेंट यहाँ पे सर्किल को टच कर रहा है मान लो, ठीक। तो ये थ्योरम ये कहता है कि from any point outside circle, हमने एक पॉइंट ले लिया बाहर, ये, ये हमारा पॉइंट पी है, two tangents can be drawn, हमने दो टेंजेंट्स उससे ड्रॉ कर लिए सर्किल पे, and they are equal in length. अब जो टेंजेंट का लेंथ होगा, जैसे मान लो ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, तो हम कहेंगे कि ए पी जो लेंथ है, ए पी टेंजेंट का जो लेंथ है वो पी बी टेंजेंट के लेंथ के बराबर होगा। ये, ये थ्योरम हमें बताता है, ये प्रॉपर्टी हमें यही बताता है कि अगर एक्सटर्नल पॉइंट से अगर हम दो टेंजेंट्स का ड्रॉ करें एक सर्किल पे, तो उन दोनों टेंजेंट का जो लेंथ होगा, जो ए बी और पी बी लेंथ होगा, वो बराबर आएगा, राइट।
चलो अभी हम लोग देखते हैं अगला property, that is last and last property ही है। अब ये टेंजेंट एंड सेकेंट प्रॉपर्टी का सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट, अ, एंगल वाइज कह सकते हो, आपको कैलकुलेशन में शायद ये काम आ जाए, तो ये सबसे ज़्यादा एक तरह से इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है एंगल फाइंड करने के लिए। शायद किसी भूले भटके क्वेश्चन में आ जाए ये पूछने, आ, मतलब ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, देख लो इसको भी, बट ये बहुत कम यूज़ होगा, मैं पहले से बता दूँ। ज़्यादा फोकस आपको शुरुआत वाली प्रॉपर्टीज़ पे करना है, ज़्यादा फोकस, बिकॉज वो ज़्यादा क्वेश्चंस में लगेंगी। दस में से सात आठ क्वेश्चन आपके उन्हीं से हो जाएंगे, दो तीन क्वेश्चन में शायद ये लग जाए, दो तीन भी में, एक या दो क्वेश्चन में शायद ये वाली प्रॉपर्टी लग जाए, ठीक। चलो देखते हैं अभी इसको। If a line touches a circle from the point of contact, जैसे मान लो हमने एक लाइन लिया और इस सर्कल पे ऐसे हमने टच कर दिया, एक मिनट, अगेन एक स्ट्रेट लाइन बनाना बहुत मुश्किल है और मैं इसको कलर चेंज कर लेता हूँ, रेड से बनाता हूँ। तो देखो मान लो एक लाइन हमने बनाया जो कि सर्कल को जैसे एक पॉइंट पे टच करते हुए जा रहा है, ये हमारा लाइन हो गया, सर्कल को एक पॉइंट पे यहाँ पे टच करता हुआ जा रहा है ये। तो जिस पॉइंट पे सर्कल को टच कर रहा है, जिस पॉइंट पे सर्कल को टच कर रहा है, from the point of contact, from the point of contact a chord is drawn. इस पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से हमने क्या किया, एक कॉर्ड बना लिया। कॉर्ड कैसा होता है, ऐसा। From this point of contact a chord is drawn. The angles between the tangent and the chord are respectively equal angles, are respectively equal to the angles in the corresponding alternate segments. Uh, the angles between the tangent and the chord, tangent and the chord के बीच का एंगल ये होगा, ये एंगल जो मैंने मार्क करा है अभी, is, uh, and the chord are respectively equal to the angles in the corresponding alternate segments. एक कॉर्ड मान लो हमने ये बना लिया, ठीक है, और एक कॉर्ड हम बना लेते हैं ये, एक कॉर्ड हम बना लेते हैं इसको ये, ठीक है, और यहाँ पे इसको हम साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बना लेते हैं पूरा पूरा ऐसे। तो हमसे कहा जा रहा है, एंड एक मिनट, सॉरी, इसको क्वाड्रिलेटरल नहीं, इसको हम कंप्लीट करके ट्रायंगल बनाएंगे। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, हाँ, इसके हमने दो कॉर्ड्स बनाए। बेसिकली जिस पॉइंट पे ये टच कर रहा था यहाँ पे, इससे हमने दो कॉर्ड्स बनाए और इन कॉर्ड्स को फिर ऐसे ज्वाइन कर दिया इस तरह, ठीक है। तो ये थ्योरम ये कहता है, from the point of contact a chord is drawn, the angles between the tangent and the chord are respectively equal to the angles in the corresponding alternate segments. मतलब जितना एंगल ये नीचे वाला होगा, अगर ये x ले लेते हैं तो इसके ऑल्टरनेट सेगमेंट में कौन सा एंगल बन रहा है, ये वाला। So this will be equal to दिस एंगल. और अगर हम इधर वाले एंगल की बात करें, अगर हम इस साइड एंगल ले लें तो ये वाला एंगल आपका होगा वाई, कॉर्ड का और टेंजेंट का एंगल जो ये वाला है ये वाई है, तो इसके ऑल्टरनेट एंगल कौन सा आ रहा है और इस वाले सेगमेंट में, करस्पॉन्डिंग सेगमेंट में ये वाला एंगल आ रहा है। सो हम कहेंगे that this will be equal to Y. So last आपका जो थ्योरम है ये बताता है कि टेंजेंट और कॉर्ड के बीच का जो एंगल है वो ऑल्टरनेट सेगमेंट वाले एंगल के बराबर आता है। So this is the last theorem. ये आपका टेंजेंट है, ये आपका टेंजेंट है, एंड ये जो है ये एक ये कॉर्ड है और एक ये कॉर्ड है। सो, अगर ऐसा कुछ है, ऐसा कुछ केस है, तो आपका जो कॉर्ड और टेंजेंट वाला एंगल है वो बराबर होगा ऑल्टरनेट सेगमेंट वाले एंगल के। सो, ये लास्ट थ्योरम था। तो इतनी आपकी थ्योरम्स हैं, आप देख सकते हो। यही मैं चेक कर रहा था कि ये वाला इमेज है कि वहाँ पे नहीं। तो इतनी आपकी थ्योरम्स हैं। मैं यहाँ पे अपने आप को हाइड कर रहा हूँ, आप लोग चाहो तो इसको देख सकते हो और चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। इतनी थ्योरम्स मैंने टोटल आप लोग को अब यहाँ पे पढ़ा दी हैं, आप लोग देख लो। एंड अगर कोई डाउट है इन थ्योरम्स में तो आप पूछ सकते हो मुझसे। सर फिर से समझा दीजिए सिक्स सेवन एट। बेटा अगर आपको फिर से समझना है चलो देख लो जल्दी से, मैं रिवाइज करा देता हूँ। हम्म, चलो सिक्स सेवन एट वाला जल्दी से देख लेते हैं। देखो सिक्स्थ थ्योरम आपका ये कहता है कि एक अगर हम टेंजेंट ड्रॉ करें एक सर्किल से, एक सर्किल पे अगर हम एक टेंजेंट ड्रॉ करें तो टेंजेंट का और रेडियस का, ये रेडियस है ये टेंजेंट है, टेंजेंट रेडियस हमेशा नब्बे डिग्री पे होते हैं। सो ये कहता है सिक्स्थ थ्योरम। ठीक, जल्दी जल्दी रिवाइज कराऊंगा। फिर आता है आपका अगला थ्योरम। अगला थ्योरम है ये सेवेंथ। सेवेंथ थ्योरम ये कहता है कि आपने एक पॉइंट लिया और उस पॉइंट से दो टेंजेंट ड्रॉ कर दी, सर्किल पे दो टेंजेंट ड्रॉ कर दी। एक टेंजेंट आपका ये वाला है, हम्म, एक टेंजेंट आपका ये वाला है और एक टेंजेंट आपका ये वाला है। तो इन दो टेंजेंट्स का जो लेंथ होगा ये बराबर होगा, ये आपका सेकंड ये वाला प्रॉपर्टी कहता है। ठीक, फिर इसके बाद लास्ट आपका प्रॉपर्टी जो है, लास्ट प्रॉपर्टी कहता है कि अगर एक लाइन एक सर्किल को एक पॉइंट पे टच करके जा रही है, ऐसे कुछ है, देखो आ, इसको मैं ड्रॉ करके बता देता हूँ फिर से। देखो एक सर्किल है जिसपे कि एक लाइन ऐसे टच करके जा रही है। आप क्या करो, इस पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से एक कॉर्ड बना दो ऐसे और एक कॉर्ड बना दो ऐसे और इन दोनों कॉर्ड्स को फिर इधर ज्वाइन कर दो। तो होता क्या है कि जितना भी एंगल ये बन रहा होगा कॉर्ड और टेंजेंट के बीच अगर ये एक्स होगा तो ऑल्टरनेट सेगमेंट, ऑल्टरनेट मतलब इसके, अ, बाद वाले सेगमेंट के इस वाले ऑपोजिट एंगल, ये, अ, ऑपोजिट वाला एंगल जो होगा, ऑल्टरनेट सेगमेंट का जो एंगल होगा वो आपका सेम होगा, मतलब ये भी एक्स होगा। ये बताता है आपका ये वाला थ्योरम। फिर अगर हम कहें ये वाले कॉर्ड और टेंजेंट के बीच के एंगल को वाई अगर मान लें तो ये आपके ऑल्टरनेट सेगमेंट वाले, अ, करस्पॉन्डिंग एंगल को, अ, के बराबर होगा बेसिकली। तो अगर ये वाई है तो करस्पॉन्डिंग एंगल का ऑल्टरनेट वाला एंगल कितना है, ये वाला एंगल है, तो ये हो जाएगा वाई। सो जो ऑल्टरनेट एंगल है, ऑल्टरनेट सेगमेंट वाला करस्पॉन्डिंग एंगल है, वो उतना ही होगा जितना कॉर्ड और टेंजेंट के बीच का एंगल है। तो ये आपका बताता है लास्ट थ्योरम। ठीक, इतनी थ्योरम है, तो इतनी थ्योरम्स अगर तैयार कर लोगे तो आपका सर्कल्स चैप्टर अच्छे से हो जाएगा। और थ्योरम्स भी एक तरह से मेन नहीं है, मेन आपका तो ये चीज़ है कि आप इन थ्योरम्स को अप्लाई कैसे कर पाते हो। सो, अभी हम लोग करने वाले हैं क्वेश्चंस इसके बाद, और उन क्वेश्चंस में हम ये देखेंगे कि इन थ्योरम्स को अप्लाई कैसे करना है क्वेश्चंस पे। मेन देखो वही चीज़ है, सीख तो आप सब लोग लोगे थ्योरम्स को, लेकिन इन थ्योरम्स को अप्लाई कैसे करना है अगर वो सीख जाओगे तो फिर किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आएगी। सो, इतनी थ्योरम्स हैं, अगेन देख लो। एंड अभी हम लोग बढ़ते हैं आगे और अभी हम लोग करना स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को। क्वेश्चंस, यस बेटा क्वेश्चंस करते हैं अभी। सो, पहला क्वेश्चन जो हम लोग करेंगे थोड़ा सा सिंपल करेंगे, उसके बाद एक एक करके, अ, स्टेप बाय स्टेप लेवल को बढ़ाएंगे। तो पहला क्वेश्चन हमारा है ये, थोड़ा सा आसान है, शायद काफ़ी बच्चे सॉल्व भी कर लो जिनकी तैयारी है अच्छे से। चलो तो अभी हम लोग करते हैं इस क्वेश्चन को। सर लेंथ में वो स्क्वायर वाला रह जाएगा, स्क्वायर वाला, हाँ इसको पता नहीं, एक थ्योरम था वो इस बार हट, हट गया है, वो नहीं है। सर एट्थ नहीं समझ आया। आ, बेटा अभी देखो क्वेश्चन में जब वो आएगा तब मैं आपको वहाँ पे एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। अभी के लिए उसको देख, आ, छोड़ देते हैं। भैया थर्ड बता दो प्लीज़, थर्ड वाला देख लो जल्दी से। देखो थर्ड वाला ये था that angle in a semi circle is a right angle. एक सेमी सर्किल में अगर कोई एंगल बनेगा तो वो राइट एंगल होगा, ये था थर्ड वाला थ्योरम। चलो अभी हम लोग करते हैं ये वाला क्वेश्चन, जल्दी से जल्दी से कॉपी पेन उठा लो, आप लोग भी साथ में क्वेश्चंस को सॉल्व करो। और एक मेरा सजेशन रहेगा आप लोग के लिए, आप मानो ना मानो वो आपकी मर्जी है। जब भी सर्किल के क्वेश्चंस को सॉल्व करना, हमेशा कोशिश करना कि जो भी आपका क्वेश्चन वाला फिगर है उसको पहले कॉपी में बना लेना। उससे दो फायदे हैं। पहला फ़ायदा तो ये कि आपका जो कैलकुलेशन पार्ट है वो आप वहीं पे कर सकते हो उसी के, अ, फिगर के अंदर। और दूसरी चीज़ ये कि कॉपी पे फिगर बनाने से क्या होता है, आपके मार्क्स अच्छे आएंगे वहाँ पे। अ, एग्जामिनर को लगेगा कि आपने एक्चुअल में वहाँ पे कुछ मेहनत की है, अ, उसको बना के किया है।
और एक तीसरा फ़ायदा भी होता है कि अगर आप फिगर बना के रख लोगे ना तो उससे स्टेप्स लिखने में आसानी होती है, कभी गलती नहीं करोगे। तो अभी चलो इस क्वेश्चन को करते हैं एंड देखते हैं कि यहाँ पे x का वैल्यू कैसे निकल के आएगा, कितना आएगा। एक बच्चे का आंसर आ भी गया है, आई गेस सही है आपका आंसर। दीपक चार्ली आपका आंसर सही है। रौनक प्रखर आपका भी आंसर सही है। क्षितिज आपका भी आंसर सही है। प्रखर शुक्ला आपका आंसर गलत है, ट्रिपल एट आंसर नहीं है। चलो जितने बच्चों का आंसर आ रहा है, नौजीत, आर्यन, सेजल, आपका आंसर एकदम सही है। अभी चलो मैं इसको बता देता हूँ ये कैसे होगा। देखो यहाँ पे हमारे पास एक सर्किल है और उसके अंदर कुछ एंगल्स दिए हुए हैं और हमें x का वैल्यू बताना है कि यहाँ पे x कितना होगा। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे देखो मैंने जो सेकंड थ्योरम बताया था, सेकंड या फर्स्ट आई गेस था, तो सर्किल के अंदर, सर्किल के अंदर जब भी इस तरह सेम पॉइंट से दो एंगल्स बन रहे हों तो ये वाले एंगल, ये वाले एंगल सेम होते हैं। तो मुझे दिखाई दे रहा है कि ए और बी पॉइंट से दो एंगल्स बन रहे हैं, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, दो हमने एंगल्स बनाए हैं सेम पॉइंट से, ए और बी से, तो ये दोनों एंगल्स सेम होंगे। मतलब कि अगर ये वाला एंगल 50 है तो ये वाला एंगल भी क्या होगा, 50 डिग्री होगा। So I will write angle A D B is equal to 50 degree is equal to 50 degree because angle in the same segment, angle in the same segment are equal, angle in the same segment are equal. ठीक है, अब देखो ये तो आ गया, लेकिन हमें ये नहीं फाइंड करना था, हमें फाइंड करना था क्या, हमें फाइंड करना था x का वैल्यू। ठीक है, तो x का वैल्यू कैसे आएगा, देखो x का वैल्यू निकालने के लिए यहाँ पे क्या करो, आप ले लो ट्रायंगल ये, इन ट्रायंगल ए बी डी। अब ट्रायंगल ए बी डी को अगर हम देखें तो इस वाले ट्रायंगल में हमें ये 42 पता है, ये पूरा x हमें निकालना है और ये वाला एंगल 50 हम फाइंड कर चुके हैं। तो दो एंगल पता है, एक एंगल निकालना है, आप निकाल सकते हो। So in triangle A B D हम कह देंगे 42 प्लस 50 प्लस एक्स, तीन एंगल्स का सम, जो ट्रायंगल के सारे एंगल्स होते हैं उसका सम कितना आता है हम सबको पता है 180 डिग्री आता है। सो हमने तीनों एंगल्स को लिया, ऐड कर दिया, एक एंगल हमें नहीं पता है तो x का वैल्यू हम इससे निकाल सकते हैं। सो ये हो जाएगा 42 प्लस 50, ये आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा 92 plus x is equal to 180 degree, और 180 में से 92 आप माइनस कर दोगे तो x आ जाएगा। So x will be 180 minus 92 and ये कितना आंसर आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका 88 degree. So x is equal to 88 degree. I hope सबका आंसर आ गया होगा।
चलो sir you are very smart, thank you तारीफ के लिए। Angle subtended by same arc, yes आप जैसे भी आंसर रख सकते हो, angle in the same segment are equal या angle subtended by same arc are equal, जैसे भी आप बताओ, बस उस प्रॉपर्टी को आप रीज़न फॉर्म में रख ज़रूर देना वहाँ पे, उसके भी मार्क्स होते हैं। रीज़न ज़रूर देना, जब भी कोई स्टेप लगाना, जब भी कोई प्रॉपर्टी लगाना वहाँ पे किसी स्टेप में, तो उसका आप जो रीज़न है वो ब्रैकेट में ज़रूर से लिख देना, ठीक। चलो अगर ये क्वेश्चन समझ में आए तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना, एंड इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये, आई होप सबको समझ में आ गया होगा। अगर इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो चैट में। सर रिप्लाई कहिए, रिप्लाई कह दिया हमने। Sir shout out my name, techno channel, shout out to you. अच्छा आपका नाम है Gauri Prasad, Gauri Prasad shout out to you. Sir what's your age please tell. बेटा एज, एज बताने में थोड़ा दिक्कत है, बट सोच सकते हो थर्टी ट्वेंटी फाइव के बीच में है कहीं, ऐसे ही आप सोच लो। Sir do you know my name just for fun? नहीं बेटा I don't know your name. Sir normal proving के क्वेश्चन आ रहे हैं, like to prove that is isosceles trapezium. नहीं ऐसे प्रूविंग के क्वेश्चन तो नहीं आने वाले। सर प्लीज़ ट्रिग्नोमेट्री ऑल्सो, ठीक है ठीक है करते हैं ट्रिग्नोमेट्री। सर ऑलमोस्ट कितना टाइम लगेगा ये लाइव सेशन में? बेटा आधा घंटा और लगेगा क्वेश्चंस को करने में, अभी क्वेश्चंस काफ़ी और हैं। Sir please complete all the chapters of ICSE maths, ठीक है ठीक है चलो अभी हम लोग करते हैं, चलो अगला क्वेश्चन एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये। चलो अभी इस वाले क्वेश्चन को करते हैं, देखते हैं ये क्वेश्चन कौन निकाल पाता है। अगर ये क्वेश्चन निकाल लिया ना तो सर्किल मतलब आपको अच्छे से आता है, और अगर नहीं निकाल पाए तो मतलब तैयारी अभी कच्ची है थोड़ी सी। चलो देखते हैं कौन ये सबसे पहले निकाल के मुझे आंसर बताता है, उसका मैं नाम यहाँ पे शाउट आउट करूँगा। Thank you Ashish, thank you Ashish Raj. Sir next question S M Aqib, next question is here आपकी स्क्रीन पे। ये रहा एक करोड़ का सवाल, इसको सॉल्व करो और एक करोड़ कहीं से ले आओ। चलो अभी हम लोग इस क्वेश्चन को करते हैं, और यहाँ पे हमें एक फिगर दिया हुआ है और यहाँ पे भी हमें क्या करना है, एक्स जो हमें एंगल दिया है उसको हमें फाइंड करना है। अननोन एंगल हमारा एक्स है, उसका वैल्यू हमें निकालना है। तो अब थोड़ा सा यहाँ पे देखो दिमाग ये लगाओ कि क्या हम करें ऐसा कि यहाँ पे एक्स आ जाए, हम यहाँ क्या करें कि एक्स आ जाए। सोच के देखो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ तब तक। देखो थोड़ा सा मैं हेल्प करता हूँ यहाँ पे। अगर यहाँ पे तुम देखो वही, अ, सेकंड या फर्स्ट वाला प्रॉपर्टी, शायद फर्स्ट था, नहीं सेकंड प्रॉपर्टी था वो, कि angle formed in the same segment are equal, और सेकंड प्रॉपर्टी आपका था, फर्स्ट प्रॉपर्टी आपका था वो वाला, सेंटर पे जो एंगल बनेगा, angle formed at the centre is twice the angle formed at the circumference. So यहाँ पे अगर ध्यान से देखो तो अगर ये पॉइंट्स हम देखें ए और इसको मान लेते हैं बी, इसको मान लेते हैं सी। तो यहाँ पे ध्यान से देखो कि ए बी पॉइंट से, यहाँ पे अगर ड्रॉ करके हम देखें तो ए बी पॉइंट से क्या हो रहा है, एक एंगल तो सेंटर पे बन रहा है और सेम ए बी पॉइंट से हमने क्या किया, एक एंगल बना दिया ऊपर। सो एक एंगल ये वाला जो है ये तो सेंटर पे बना हुआ एंगल है और एक एंगल ये जो है ये आपका टॉप पे बना हुआ एंगल है, और ये बना किससे है, सेम दो पॉइंट से बना है। So angle formed at the centre will be twice, जो सेंटर वाला एंगल है वो डबल होगा ऊपर वाले एंगल से, मतलब सरकमफ्रेंस वाले एंगल से। तो यहाँ पे हम कहेंगे दैट, यहाँ पे हम कहेंगे angle A O B is equal to two into twice of angle A C B. अच्छा, यहाँ पे ये प्रॉपर्टी कौन सी है, angle formed at centre, angle at formed at the centre is twice the angle formed at circumference, is twice the angle formed at circumference. अब यहाँ पे आपको बस देखना पड़ेगा, थोड़ा सा आप देख के दिमाग लगा ले जाओगे कि कैसे आएगा तो आपका आंसर आ जाएगा। फिफ्टी फाइव, जितने बच्चों का ये फिफ्टी फाइव आ रहा है, फिफ्टी फाइव वाला आंसर सही है, बट काफ़ी बच्चों का गलत आ रहा है, मतलब थोड़ा सा आपको अभी डाउट है यहाँ पे। Fifty five is the correct answer, मैं पहले से बता दूँ, fifty five is the correct answer. देखो ये हो जाएगा। तो यहाँ से हमें क्या निकालना है, हमें चाहिए angle A C B, A C B हमको निकालना है पहले, ये वाला एंगल। तो एंगल ए सी बी क्या हो जाएगा, angle A C B will be equal to angle A O B divide by two. तो एंगल ए ओ बी हमारा कितना है सेवेंटी, तो इसको सेवेंटी रख दो, seventy divide by two, it is equal to कितना thirty five degree. So angle A C B का वैल्यू कितना आ गया थर्टी फाइव डिग्री, राइट। तो ये हमने सॉल्व कर लिया, ये आ गया थर्टी फाइव डिग्री, राइट। अब इसके बाद हमें एक्स चाहिए, तो अब ज़रा सोच के देखना, हमें पता है दैट ये वाला एंगल नाइन्टी है तो ये भी नाइन्टी होगा, ये भी नाइन्टी होगा। अब बस इस ट्रायंगल में ट्रायंगल वाला रूल लगा दो, कौन से वाले ट्रायंगल में, इसमें इन ट्रायंगल ए, इसको मान लेते हैं कुछ एम, तो इन ट्रायंगल ए एम सी क्या हो जाएगा, x plus thirty five plus ninety, मतलब the sum of angles in a triangle is equal to one eighty degree. So ये हो जाएगा इक्वल टू वन एट्टी डिग्री, वन एट्टी में से इन दोनों को माइनस कर दो, so x will be equal to, आप नाइन्टी को उधर ले जाओगे माइनस करोगे बचेगा नाइन्टी, थर्टी फाइव को उधर ले जाओगे बचेगा, उधर जाके मतलब हो जाएगा माइनस थर्टी फाइव, तो माइनस कर लो, नाइन्टी माइनस थर्टी सिक्सटी, पाँच और माइनस करो, ये आ जाएगा fifty five degree. So x is equal to fifty five degree, ये आ जाएगा यहाँ पे एक्स का वैल्यू। तो काफ़ी बच्चों का सही आंसर आ गया था।
एंड जितने बच्चों का सही आंसर आ गया था, मतलब आपकी तैयारी बहुत अच्छी है अभी के लिए। और अभी हम लोग करेंगे अगला क्वेश्चन। एंड जितने बच्चों का आ गया था वैसे उनको कॉन्ग्रेचुलेशंस मेरी तरफ से। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप लोग कर सकते हो, अगर कुछ डाउट है इस क्वेश्चन में तो आप पूछ सकते हो। Angle sum property of triangle, yes बेटा देखो angle sum property of a triangle आप कहीं भी यूज़ कर सकते हो, वो छोटे क्लास में आपको सिखाई जाती है। अ, वो सर्कल से उसका कोई डायरेक्ट लेना देना नहीं है, बट वो यूज़ हो सकती है बिकॉज वो आप पढ़ चुके हो। Sir your smile is good, I like it, thank you Abhishek. Interior opposite angle is equal to exterior angle. Exterior angle is equal to sum of opposite interior angles. आप x plus thirty five is equal to ninety कह सकते हो, वो भी ले सकते हो, राइट। आप, आप यहाँ पे ट्रायंगल वाला रूल ना लगाना चाहो यहाँ पे, तो यहाँ पे आप एक और चीज़ ले सकते हो, that exterior angle 90, that this angle 90 is equal to sum of opposite interior angles. तो यहाँ पे आप कह सकते हो 90 is equal to x plus thirty five. So यहाँ से भी आपने एक्स निकाल सकते हो, 90 माइनस थर्टी फाइव करके, अ, ये आ जाएगा सेम 55। यहाँ पे आप लगा सकते हो exterior angle is equal to sum of opposite interior angle, जो भी आप बता रहे थे, sum of opposite interior angles, तो ये भी लगा सकते हो आप। अदरवाइज जैसे भी आप करो आपको आना चाहिए आंसर, बस सही सही तरीके से लगाओ। कई तरीकों से भी आ सकता है, हो सकता है आप मेरे से अलग तरीके से निकालो, बट मुझे जो आंसर, अ, आसान लगा मैंने वो आप लोग को बताया, ठीक है। आप चाहो तो इससे भी निकाल सकते हो, गलत नहीं है। तो इतना करने के बाद जब ये वाला एंगल ए सी बी आ जाए, उसके बाद आप ट्रायंगल ए एम सी में, अ, sum of angles of a triangle लगा के इससे एक्स का वैल्यू निकाल सकते हो। Aryan, shout out to you, shout out to you sir, please shout out my name, my name is Akhilesh, just for fun. आपका नाम अखिलेश है, चलो अखिलेश बेटा shout out to you. Sir next question, चलो जितने बच्चों का नेक्स्ट ये वाला क्वेश्चन आ गया है, अभी हम लोग करने वाले हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और देखते हैं कि वो कैसे होगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे। चलो अभी हम लोग करते हैं इस क्वेश्चन को एंड देखते हैं कि ये कैसे होगा। अब यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये थोड़ा सा टफ लेवल का है, टफ नहीं है बेसिकली, बस थोड़ा सा ज़्यादा इसमें दिमाग लगेगा। अगर लगा ले जाओगे तो ये आंसर आ जाएगा इसका, अगर नहीं लगा सक-, लगा पाओगे तो मतलब थोड़ा सा अभी तैयारी उस लेवल की नहीं है। ये थोड़ा सा टफ है, मैं पहले से बता दूँ, ये थोड़ा सा क्वेश्चन टफ है बिकॉज इसमें थोड़ा सा आपको अलग हटके दिमाग लगाना पड़ेगा, ज़रा सा, ज़रा सा दिमाग अलग हटके लगेगा, बाकी तो आ जाएगा ये वाला क्वेश्चन। चलो देखते हैं कैसे करना है ये। हमें यहाँ पे ये फिगर गिवन है और हमें यहाँ पे दो एंगल्स बता दिए गए हैं, angle A is equal to thirty five और angle Q is equal to twenty five, जो कि फिगर में ऑलरेडी हमने मार्क कर रखे हैं या हमसे हमें पहले ही मार्क करके दिए गए हैं। तो हमें फाइंड क्या करना है, एंगल पी आर बी। हमें चाहिए angle P R B. P R B कौन सा एंगल है देख लो, पी R B, P R B, यानी हमें पहले पार्ट में फाइंड करना है ये वाला एंगल। सोच के देखो ये वाला एंगल कैसे आएगा। Angle P R B equal कोई बता रहा है थर्टी फाइव, अ, एकदम सही आंसर है आपका, जिसका भी था मैं आपको एक शाउट आउट ज़रूर दूंगा। आदित्य, आदित्य ने सबसे पहले बताया एंगल ए पी भी नहीं, पी आर बी है, पी आर बी। विराज ने सही आंसर बताया है, विराज ने, एंसेस्टर्स ने एकदम सही आंसर बताया। Thirty five is the correct answer. कैसे होना है देख लो। फर्स्ट पार्ट के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे, अ, फर्स्ट पार्ट हमारा आ जाएगा थर्टी फाइव, आंसर सही बता रहे हो सब लोग। फर्स्ट पार्ट हमारा हो जाएगा देखो ऐसे, पी आर बी, ये एंगल चाहिए तो इस एंगल के लिए हमें यहाँ पे ये वाला एंगल आप देखो, ए वाला, ए वाला एंगल देखो, देखो यहाँ पे ये जो पॉइंट है बी और ये जो पॉइंट है पी, इन दोनों पॉइंट से एक एंगल बन रहा है, कौन सा वाला, ये वाला, और इन्हीं सेम पॉइंट से पी बी से एक दूसरा एंगल बन रहा है ये वाला। तो सेम वही प्रॉपर्टी लगा that angles formed in the same segment. जहाँ पे भी दो पहाड़ियाँ दिखें इस तरह, दो पहाड़ियाँ दिखें सेम पॉइंट से बन रही हों, देखो यहाँ पे भी अगर इस सर्किल को ऐसे घुमा दो तो सोच के देखो बी पी से दो माउंटेन पीक्स बन रही हैं, तो दो माउंटेन पीक्स बन रही हैं तो इन दोनों के एंगल्स सेम होंगे। यही मैंने प्रॉपर्टी बताया था, दैट वाज शायद फर्स्ट प्रॉपर्टी था, फर्स्ट या सेकंड प्रॉपर्टी। तो ये एंगल जो थर्टी फाइव है और ये एंगल नीचे वाला, ये दोनों बराबर होंगे। So what I will say is that angle first part के लिए angle P R B is equal to angle B A P is equal to thirty five degree. Reason क्या हो जाएगा, angle in the same segment, angle in the same segment are equal. So this will be the reason. तो पहला हमारा पार्ट आ गया। अभी देखते हैं second part. So second part हमारा रहा ये। सेकंड पार्ट में हमें निकालना है एंगल पी बी आर। अब यहाँ पे, अ, पहले शायद पी बी आर यहाँ पे नहीं आएगा, पहले आपको बी पी आर निकालना पड़ेगा यहाँ पे, बी पी आर आई गेस। चलो देखते हैं कौन सा वाला पहले निकलेगा यहाँ पे। यहाँ पे आपको पहले देख लो, ये एंगल आपका है, अ, थर्टी फाइव, ठीक है, ये थर्टी फाइव है और हमें निकालना है angle P B R, P B R. पहले हमें ये पूरा एंगल चाहिए, तो ये पूरा एंगल निकालने के लिए नहीं निकल सकता है, पी बी आर आप पहले निकाल सकते हो। ये पी बी आर एंगल है, ये हमको निकालना है, ठीक। अब यहाँ पे एक चीज़ देखना, इसके लिए हमें ये वाला एंगल पहले चाहिए होगा, इसके लिए हमें ये वाला एंगल पहले चाहिए होगा, एंगल, अ, ये वाला, ये वाला एंगल आ जाएगा तो आप इसको निकाल सकते हो। तो ये कैसे आएगा सोच के देखो। अब देखो इसके लिए आप क्या करो, इसके लिए पहले हमको निकालना पड़ेगा ये पूरा एंगल, एंड एक मिनट, एक minute, angle APR, this can be equal to this plus this. एक मिनट गाइस, एक मिनट। हम्म, आई मार्किंग्स मैंने हटा दिए हैं, अभी देखते हैं। देखो ये एंगल हमने 35 निकाल लिया है, ठीक है। इसके बाद हमें निकालना है ये वाला एंगल, एंगल पी बी आर, यानी कि ये वाला एंगल। तो ये एंगल कैसे आएगा पी बी आर? देखो यहाँ के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, पहले पहले हमको यहाँ पे निकालना पड़ेगा angle A P R, A P R यानी कि ये वाला एंगल, ये वाला एंगल। तो ये वाला एंगल कैसे आएगा, देखो एंगल ए पी आर जो होगा वो होगा एंगल दिस प्लस दिस, यानी कि angle R plus angle Q के, ठीक है। क्यों ऐसा, देखो एंगल आर और क्यू क्या है, यहाँ पे इंटीरियर एंगल्स हैं। देखो आपका कुछ ऐसे फिगर है, ये कुछ ये ऐसे फिगर है, ठीक है। तो ये जो एंगल है ये आपका है 25 और ये वाला जो एंगल है ये क्या है 35, हम्म, और ये एंगल, ये एंगल मैं निकालने के लिए कह रहा हूँ पी पे, तो ये क्या है, ये एक्सटीरियर एंगल है। तो एक फॉर्मूला होता है that exterior angle is equal to sum of opposite interior angles, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है। सो इसका हम यूज करेंगे that exterior angle is equal to sum of opposite interior angle. So यहाँ पे पहले हम निकाल लेंगे angle A P R. So angle A P R equal to हो जाएगा 25 प्लस 35। सो 25 प्लस 35, रीज़न आप यही दे दोगे यहाँ पे that sum of opposite interior angles के बराबर होता है एक्सटीरियर एंगल। तो ये आ जाएगा हमारा, अ, 25 प्लस 35 कितना, 5 ऐड किया 40 एंड 60, ये 60 हो गया। तो ए पी आर आ गया 60 डिग्री, ठीक है। अब ये एंगल हमारा कितना है 60 डिग्री, ठीक। अब हमें पता है that angle A P B, जो एंगल ए पी बी है ये वाला, ये 90 डिग्री है। क्यों? Because angle formed in the semi circle कितना होता है 90 डिग्री। तो हमें पता है that angle A P B is equal to 90 degree. Reason क्या होगा, angle in a semi circle वो होता है 90 डिग्री। सो ये हो गया 90 डिग्री। तो इसकी मदद से हम क्या निकाल सकते हैं, हम निकाल सकते हैं ये वाला एंगल, ये वाला एंगल हम निकाल सकते हैं। 90 पूरा एंगल है ये वाला, इसमें से 60 माइनस कर दो, ये कितना आ जाएगा, ये बचेगा 30। तो यहाँ पे आ जाएगा एंगल, यहाँ से मैं लाइन ड्रॉ करके इधर करता हूँ, तो ये आ जाएगा angle R B R P B is equal to R P B या बी पी आर कह लो, बिकॉज बी पी आर हमें फाइंड करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे हम इसको कह सकते हैं angle B P R. So angle B P R will be equal to, will be equal to 90 degree, because 90 degree आपका ये पूरा वाला एंगल है ये, और इसमें से 60 ये माइनस कर देंगे। सो 90 माइनस 60 करेंगे, क्या मिलेगा हमें, ये मिल जाएगा 30 degree. So angle B P R is equal to 30 degree, ये हमारा एंगल आ गया। तो मैं आंसर यहाँ पे लिखे दे रहा हूँ, ये 30 डिग्री आ गया और जो ऊपर वाला हमारा एंगल था वो आ गया था 35 डिग्री। अभी हमें एक एंगल और निकालना है, that is angle P B R. Angle P B R कौन सा है, एंगल पी बी आर है ये वाला। सो ये कैसे आएगा, इसके लिए आपको क्या करना है, बस आप ट्रायंगल लॉ लगा दो, आ जाएगा थर्ड पार्ट। और क्या है, सो ये थर्ड पार्ट के लिए आप क्या करो, इन ट्रायंगल आर बी पी क्या करो, सारे एंगल्स का सम कर दो और ये एंगल आपका निकल आएगा। सो यहाँ से हम निकाल लेंगे 30 degree plus 35 degree plus angle, uh, P B R is equal to आना चाहिए 180 डिग्री। तो यहाँ पे बस 180 में से इसको माइनस कर दो, एंगल पी बी आर का वैल्यू आपका आ जाएगा। तो 180 माइनस ये हो जाएगा 65, 180 माइनस 65 करोगे कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा 115 degree. Yes, 115 degree will be the correct answer. तो ये आ जाएंगे हमारे तीनों एंगल्स, ये आ जाएगा 115 डिग्री। तो ये थोड़ा सा टफ लेवल का क्वेश्चन था बिकॉज इसमें थोड़ा सा ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ा आप लोग को। तो इस तरह हो जाएगा येलो क्वेश्चन। आई होप सबको समझ में आ गया होगा। सर वंस मोर, काफ़ी बच्चे बोल रहे हैं वंस मोर, तो इसको मैं एक बार और बता देता हूँ। चलो ठीक है, काफ़ी बच्चों का आ गया है बट मैं इसको एक बार और बता देता हूँ, ठीक है। एक बार और रिवाइज कर लेते हैं इसको, और मैं इसको मिटा के दोबारा कर देता हूँ ताकि आप लोग को सही से समझ में आ जाए। ठीक, चलो अभी हम लोग देख लेते हैं एक बार फिर से कि कैसे आया ये। सबसे पहले हमको क्या निकालना था, एंगल पी आर बी। तो पी आर बी पहले देखो कौन सा गिवन है और कौन सा एंगल तुमको निकालना है। तो एंगल पी आर बी है कहाँ पे, P R B, this is the angle, ठीक। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे this is the angle formed in the same segment. अगर पी बी दो पॉइंट्स लो तो इन्हीं दो पॉइंट से ऊपर एंगल 35 बन रहा है और इन्हीं दो पॉइंट से नीचे वाला एंगल आर बन रहा है। So this angle will be equal to 35 degree, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा एंगल आर या P R B, angle P R B will be equal to angle B A P and ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा 35 डिग्री। मतलब कि एंगल पी आर बी कितना आ गया आपका, 35 डिग्री। रीज़न आप खुद लिख लेना, मैं लिख चुका था पहले, मैं दोबारा नहीं लिखूंगा। सो रीज़न क्या होगा, angle formed in the same segment are equal, ये रीज़न आप दे दोगे यहाँ पे, angle formed in the same segment are equal. अभी हम लोग लिखते हैं, अ, अभी हम लोग देखते हैं अगला पार्ट। सो अगला पार्ट हमारा कौन सा आया था, थर्ड पार्ट। पहले पहले थर्ड पार्ट निकालना है। तो थर्ड पार्ट के लिए हमें क्या चाहिए, B P R, angle B P R, पहले हम ये निकालेंगे, ये वाला एंगल। तो ये एंगल कैसे आएगा, बी पी आर। इसके लिए पहले हमको निकालना पड़ेगा ये बाहर वाला एंगल, ये वाला एंगल। तो ये वाला एंगल कैसे निकालोगे, देखो सेकंड पार्ट के लिए हम क्या करेंगे, पहले ये बाहर वाला एंगल निकालेंगे। सो ये जो बाहर वाला एंगल है ये एक्सटीरियर एंगल है, एक्सटीरियर एंगल है। कुछ ऐसा फिगर अगर ये है, कुछ ऐसा फिगर अगर हमारा ये है, तो यहाँ पे ये एंगल है 25 और ये एंगल है 35 और ये एंगल हमको बाहर वाला निकालना है। तो इस फिगर में जो जो चीज़ें निकालनी मैंने यहाँ पे लिख दी है। तो ये हमारा जो है ये एक्सटीरियर एंगल है। सो एक्सटीरियर एंगल जो होता है वो बराबर होता है sum of opposite interior angles के। ये क्वेश्चन मतलब फॉर्मूला आप याद रखना कि the exterior angle will be equal to the sum of opposite interior angles. तो यहाँ से हम कह सकते हैं that angle A P R, मतलब कि ये वाला एंगल मैं मार्क कर रहा हूँ यहाँ पे, देख लो, angle A P R, angle A P R will be equal to sum of opposite interior angles. Opposite interior angle है, है कौन से, 25 प्लस 35, ये दोनों है, तो इनका सम निकाल लो आप। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा तुम्हारा, अ, थ्री, ये आ जाएगा five five ten, one carry, और ये आ जाएगा 60, पूरा 60 आ जाएगा, 60 डिग्री है। तो यानी कि एक्सटीरियर एंगल ये आ गया 60 डिग्री, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब इसके बाद हमें ये पता है कि कोई भी जब एंगल सेमी सर्कल में बनता है, कोई भी सेमी सर्कल में एंगल बनता है वो 90 डिग्री होता है। तो सेमी सर्कल ए बी जो है वो डायामीटर है, सो ए बी इज डायामीटर, और इससे जो ये, अ, सेमी सर्कल वाला एंगल बन रहा है ऊपर, ये, ये एंगल होगा 90 डिग्री। मैं मार्क कर रहा हूँ यहाँ पे, देख लो आप लोग, ये 90 डिग्री होगा। सो ये पूरा एंगल अगर 90 है, ये पूरा एंगल अगर 90 है और इतना एंगल, ये चल भी नहीं रहा है, दिख भी नहीं रहा होगा आप लोग को, इससे मैं येलो कलर से बना रहा हूँ। ये अगर पूरा एंगल 90 है ये वाला, और अगर इतना एंगल आपका 60 है, तो ये बचा हुआ एंगल कितना होगा, ये बचा हुआ एंगल ऑब्वियसली कितना होगा, that will be equal to 30 degree, this will be equal to 30 degree. So ये एंगल आ जाएगा 30 डिग्री। तो कैसे लिखेंगे इसको, हम लिख देंगे एंगल, अ, एंगल हमें चाहिए B P R. So angle B P R is equal to 90 minus 60 is equal to 30 degree. So angle B P R हमारा कितना आ जाएगा, angle B P R is equal to 30 degree. तो ये हमारा थर्ड पार्ट का आंसर आ गया यहाँ पे। बी पी आर जो एंगल है वो 30 डिग्री है। तो देखो एक ट्रायंगल का हमें ये वाला एंगल पता लग गया, ये वाला एंगल हमें पता ही है, ये वाला एंगल हमारा थर्टी है। हमको क्या निकालना है, हमें निकालना है पी बी आर वाला एंगल, पी बी आर यानी हमें ये पूरा एंगल निकालना है। तो ये कैसे आएगा, आप इस ट्रायंगल में ट्रायंगल वाला फॉर्मूला लगा दो। सो हम कहेंगे in triangle, in triangle P B R क्या करो, सारे एंगल्स को ऐड कर दो, हो जाएगा thirty plus thirty five plus angle B बराबर आना चाहिए वन एटी डिग्री के। और यहाँ एंगल बी का मतलब क्या है, ये वाला एंगल पी बी आर, तो इसको पूरा चाहो तो लिख लो P B R. So angle P B R is equal to हो जाएगा one eighty minus thirty plus thirty five कर लो, कितना आ जाएगा सिक्सटी फाइव, माइनस कर दो इसमें से, ये आ जाएगा कितना वन वन फाइव। सो इसका वैल्यू आ जाएगा one hundred fifteen degree. So I hope ये वाला क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा आप लोग को। Sir please repeat one two four property. बेटा आप एक काम करो, आप जाके बैक में फर्स्ट, अ, मतलब शुरुआत में ये वीडियो को देख लो, फर्स्ट के चार प्रॉपर्टीज़। अभी बीच में तो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, सबका डिस्टर्ब हो जाएगा। आप लोग, अ, एक काम करो, अगर किसी को नहीं समझ में आया ना तो इस LiveStream के बाद आप फर्स्ट फोर प्रॉपर्टीज़ जाके शुरुआत में एक बार देख लेना, ठीक है। वहाँ मैंने समझाई है, आपको समझ में आ जाएगी। आप एक बार उसको दोबारा स्लो, मतलब आराम से देखना, स्लो मोशन में देखना, समझ में आ जाएगा आपको। अभी आई होप ये वाला क्वेश्चन तो समझ में आ गया होगा। चलो Prakhar, I solve faster than you. बेटा अगर मुझे भी समझाना नहीं पड़ रहा होता मैं बहुत फास्ट सॉल्व करता, सच में। आप करके देख लेना कभी ट्राई, बट समझाना पड़ रहा है, दैट्स वाई थोड़ा सा टाइम लग जाता है, ठीक है। ये बात आप लोग भी समझो। चलो इसके बाद अभी हम लोग करते हैं अगला question, that is question number four. I hope ये वाला क्वेश्चन सबका आ गया होगा, ठीक है। चलो अभी हम लोग करते हैं इस वाले क्वेश्चन को। देखो मेरा काम यहाँ पे फास्ट करके सिर्फ, अ, शेखी भगाना नहीं है, मेरा काम यहाँ पे है आप लोग को समझाना, इसलिए टाइम लगता है। थोड़ा सा अगर समझना है तो टाइम देना पड़ेगा, ठीक है। डायरेक्टली जल्दी से कर देने में कोई वो नहीं है। अब मैं भी सॉल्व करके रखूँ, जल्दी जल्दी फटाफट कर दूँ, उससे ना आपको समझ में आए ना किसी को समझ में आए तो कोई फ़ायदा नहीं है। रेस नहीं चल रही है यहाँ पे, मेरा काम है आपको समझाना, ठीक है। तो जो भी बोल रहा था मेरा हो गया है, तो चलो अच्छी बात है, कोई उसमें वो नहीं है, बट मुझे समझाना पड़ेगा। सर मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। अरे वाह शिवम, चलो अच्छी बात है, कभी ज़िंदगी में मौका मिला तो मिलना। I am taking membership. Okay Madhur. Sir computer समझा दो प्लीज़। कंप्यूटर की LiveStream हम लोग करेंगे, जल्दी करेंगे, अभी उसका टर्न आने वाला है जल्दी। चलो फिलहाल तो मैथ्स चल रहा है, मैथ्स का क्वेश्चन कर लो ये। अगला क्वेश्चन हमारा है ये, इन द फिगर, एक फिगर हमें गिवन है। अब ये बोर्ड का क्वेश्चन है, बोर्ड के पता नहीं किस साल का है, बट ये बोर्ड का किसी साल का क्वेश्चन आपका है। चलो इसको करते हैं अभी। इन द फिगर यहाँ पे हमें दिया हुआ है angle D B C is equal to fifty eight degree. D B C मतलब कि हमें ये वाला एंगल बता दिया है, बीच का टर्म जो होता है वो एंगल होता है डी बी सी। तो डी बी सी हमें ये बता बता दिया गया है फिफ्टी डिग्री, ये हमको दिया हुआ है। B D is the diameter, जो बी डी है वो डायमीटर है, मतलब सेंटर से होके गुजर रही है, ये भी टर्म याद रखना, बी डी इज डायमीटर, ठीक। कैलकुलेट, अब हमें कैलकुलेट क्या क्या करना है, we have to calculate angle B D C. पहली चीज़ हमें निकालनी है यहाँ पे एंगल बी डी सी। अब बी डी सी कैसे आएगा, बी डी सी है कौन सा एंगल देख लो, बी डी सी हमारा है ये वाला एंगल, पेन का कलर चेंज कर लेते हैं, आप लोग को शायद इंटरेस्ट आएगा। ये एंगल हमको निकालना है, ठीक, angle B D C first part में कैसे आएगा सोच के देखो कैसे आएगा। हमें ये पता है कि बी डी क्या है, diameter, B D is the diameter, तो बी डी डायमीटर से जो भी एंगल बन रहा होगा इस सर्किल पे वो क्या होगा, वो होगा 90 डिग्री का। Angle formed in a semi circle is 90 degree. तो फर्स्ट पार्ट के लिए हम सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट थिंग जो हम बताएंगे that angle B C D is equal to 90 degree, पहली चीज़ हम ये बताएंगे। रीज़न क्या हो जाएगा, एंगल इन सेमी सर्किल या angle formed in semi circle, जैसे भी लिखो, angle in a semi circle is 90 degree, angle in a semi circle is 90 degree, ये पहली चीज़ हम बताएंगे। फिर इसके बाद हमको ये निकालना है एंगल डी, तो angle B D C will be equal to, यहाँ पे आप सीधे सीधे ट्रायंगल का एंगल का सम फॉर्मूला लगा दो, sum of angles of a triangle is equal to 180 degree. दो एंगल्स पता है, एक निकालना है, तो यहाँ पे सीधे सीधे हो जाएगा angle B D C plus 90 plus 58 is equal to 180 degree. बस सारे टर्म्स उधर ले जाके माइनस कर दो, तो एंगल बी डी सी कितना आ जाएगा, एंगल बी डी सी 90 उधर ले जाके माइनस करोगे 90 बचेगा, सो 90 माइनस 58 कर लो सीधे सीधे, कितना आएगा ये, ये आ जाएगा हमारा, अ, 90 माइनस 58, यहाँ पे बचेगा 22, 22 नहीं सॉरी, ये बचेगा आपका 2, यहाँ बचा 4, 42, 42 डिग्री यहाँ पे आ जाएगा, सॉरी 42 नहीं, एक कैरी चला गया, सॉरी 32 बचेगा, 32, 32, 32 degree will be the angle, 32 degree आ जाएगा आपका बी डी सी का वैल्यू, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारा इस पार्ट का आंसर। वो एक बोरो चला गया था, मैंने उसको लिया नहीं, कैंसिल, मतलब इसीलिए वो गलत आ गया था 42। यहाँ पे 9 में से एक बोरो जाएगा तो वो 8 माइनस 5 3 आएगा, सॉरी। सेकेंड पार्ट अभी हम देखते हैं ये वाला। सेकेंड पार्ट है angle B E C. So angle B E C कैसे आएगा देखो, बी ई सी का मतलब है ये वाला एंगल, नीचे वाला एंगल। अब ये वाला एंगल कैसे आएगा देखो, सेकेंड पार्ट का आंसर 148, यस, जिसका भी आ रहा है बहुत सही आंसर आ रहा है, एकदम सही है। देखो ये एंगल हमने निकाल लिया, अब हमें निकालना है बी ई सी। तो बी ई सी कैसे आएगा देखो, बी ई सी वाले के लिए हम यूज़ कर सकते हैं इस वाले एंगल का। हमें पता है कि क्वाड्रिलेटरल है बी डी सी ई, तो हम कहेंगे इसमें in quadrilateral, in quadrilateral B D C E. तो बी डी सी ई वाला क्वाड्रिलेटरल जो है उसमें देखो एंगल ई और एंगल डी, ये दोनों एंगल क्या हैं, ये opposite angles of a quadrilateral हैं। तो यहाँ साइक्लिक प्रॉपर्टी लग जाएगा। सो ये हो जाएगा angle D plus angle E, ये क्या है आपके सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं, मतलब एंगल ई और एंगल डी को देखो सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं, अपोजिट एंगल्स हैं, तो ये सप्लीमेंट्री रिलेशन शो करेंगे। तो एंगल बी डी सी हम निकाल चुके हैं, मतलब एंगल डी ये वाला हम निकाल चुके हैं, ये कितना आ गया था, ये आ गया था 32, ये 32 आ गया था, अभी फर्स्ट पार्ट में हमने निकाला है। सो ये हो जाएगा angle E will be equal to, या पूरा अगर लिखो आप angle B E C, angle E क्या है पूरा, एंगल बी ई सी है वो। So angle B E C will be equal to 180 minus angle D, angle D हमने कितना निकाला था 32। आप देखो जब सिर्फ एक ही एंगल है तो चाहो उसको एंगल डी लिखो, लेकिन अगर क्वेश्चन में बी डी सी करके लिखा है तो मैंने उसको बी डी सी लिख दिया था यहाँ पे, ठीक। उसी तरह यहाँ पे एंगल बी ई सी कहा गया है तो मैंने एंगल ई को एंगल बी ई सी करके लिख दिया है, उसमें कोई, अ, गलत चीज़ नहीं है, आप लिख सकते हो ऐसे। तो इसको माइनस कर लोगे, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका 148 डिग्री, ठीक। ये आपका आ जाएगा सेकेंड पार्ट का आंसर एंगल बी ई सी। इसके बाद अब इसको भी हम लिख लेते हैं, ये हमारा हो गया कितना 148। जब भी कोई आंसर निकाल लिया करो उसको अलग पेन से लिख दिया करो ताकि आपको पता रहे कि फिगर में आपको कौन-कौन से एंगल्स पता हैं, कौन-कौन से नहीं पता है। अभी देखते हैं last part, that is third part. अब हमें निकालना है angle B A C, B A C यानी कि ये वाला एंगल। अब देखो ये वाला एंगल भी आप साइक्लिक प्रॉपर्टी यूज़ करके निकाल सकते हो। आपको दिख रहा है कि अगर quadrilateral A B, A B E C अगर लो तो थर्ड पार्ट के लिए अगर हम ले लें in quadrilateral, in quadrilateral A B E C, A B E C वाला क्वाड्रिलेटरल देखो तो इसमें जो ऑपोजिट साइड है कौन-कौन से हैं, एक ये नीचे वाला ई दिखेगा और एक ये ऊपर वाला ए दिखेगा। So these are the opposite sides of a quadrilateral. तो ये स-, अ, सप्लीमेंट्री प्रॉपर्टी शो करेंगे, that is angle E plus angle A is equal to 180 degree. तो एंगल ए निकालना है तो एंगल ए क्या हो जाएगा, angle A is equal to 180 minus angle E. Angle E कितना हम निकाल चुके हैं 148, तो 180 में से 148 माइनस कर दो, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 32। सो बेसिकली हम इसको पूरे फॉर्म में लिख देंगे, हम लिख देंगे एंगल बी ए सी, ए को मैंने एंगल ए ना लिख के पूरा लिख दिया, angle B A C is equal to कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा 32 डिग्री। सो ये आ जाएगा हमारा थर्ड पार्ट का आंसर। तो ये फर्स्ट पार्ट का आंसर आ गया यहाँ पे, सेकंड पार्ट का आंसर आ गया यहाँ पे, और थर्ड पार्ट का आंसर आ गया यहाँ पे। सो आई होप ये वाला क्वेश्चन भी आप लोग समझ गए होंगे। Angle in same segment, एंगल इन सेम सेगमेंट, हाँ आप एंगल इन सेम सेगमेंट भी लगा सकते हो, सही है सही है, एंगल इन सेम सेगमेंट भी लगा सकते हो, वैसे भी आ जाएगा, आसानी से आ जाएगा। हाँ चाहो तो ऐसे करो, चाहे तो ये, ये तरीका कर लो, ये तरीका आपने सही बताया। आप क्वाड्रिलेटरल वाला तरीका ना लगाना चाहो तो ये लगा सकते हो आप। हम्म, यहाँ पे मैं दूसरा थर्ड पार्ट को, इसको थर्ड पार्ट को एक दूसरे तरीके से भी करके बता देता हूँ, गलत नहीं है, आप इससे भी लगा सकते हो, दोनों ही प्रॉपर्टी आपके कोर्स में। तो थर्ड पार्ट के लिए आप एक और चीज़ कर सकते हो, यहाँ पे देखो ये जो एंगल डी है, ये वाला, ये और ये, ये सेम सेगमेंट में है। कैसे? बी से और सी से, बी और सी वाले पॉइंट से क्या हो रहा है, एक डी पे एंगल बन रहा है ये वाला 32 डिग्री, और इसी पॉइंट से एक यहाँ पे एंगल बन रहा है ए पे। तो ये भी प्रॉपर्टी का हम यूज़ कर सकते हैं, आसानी से आ जाएगा एक ही लाइन में। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं angle B A C is equal to angle B D C, और ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 32 डिग्री। रीज़न क्या आप लिखोगे इसमें, angle in the same segment, reason हमारा हो जाएगा angle in the same segment. तो आप चाहो तो इस तरीके से भी इसको निकाल सकते थे थर्ड पार्ट को। थर्ड पार्ट आप ऐसे ना निकाल के इस तरीके से निकाल दो, ठीक है। Sir I am watching your video for the first time. Pralay, कैसा लग रहा है आपको वीडियो, आप हमसे शेयर कर सकते हो। सर आप मैथ्स का रिवीजन करवाएंगे? हाँ बेटा, मैथ्स का रिवीजन ही करवा रहे हैं आप लोग को। Sir I am watching your video for the first time. Sir second property बताओ प्लीज़। आ, ये वीडियो हो जाने तो फिर एंड में मैं आपको एक बार रिवाइज करा दूंगा प्रॉपर्टी। नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, ठीक है। आई होप यहाँ तक सबका आ गया है। जितने भी बच्चे स्ट्रीम से जुड़े हो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। आप लोग नहीं करते हो इसलिए बार बार बोलना पड़ता है, ठीक, बोलना मुझे भी नहीं अच्छा लगता है, बट कर लिया करो, बिकॉज चैनल का 70% रेट है कि 70% लोग वीडियो देख के सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो सब्सक्राइब किया करो, अच्छी बात होती है। चलो अभी हम लोग करते हैं अगला पार्ट। सो अगला क्वेश्चन है हमारा ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अभी देखते हैं कि ये कैसे होगा। अब ये आपका जो है क्वेश्चन, ये आपका लास्ट वाली प्रॉपर्टी का भी ये यूज़ करेगा, मतलब इसमें आखिरी वाली जो प्रॉपर्टीज थी वो उनका भी यूज़ होगा यहाँ पे। सर लव फ्रॉम राजस्थान, बेटा love from Lucknow. I am watching but I am in eighth. Eighth में तो अभी बेटा आपके किसी काम का नहीं है, जब आप बड़े क्लास में आओगे तब आपके लिए यूज़फुल होगा ये सारा कुछ। Sir make revision video on which subject? Sir you make revision, अच्छा मैथ्स पे, केमिस्ट्री पे, फिजिक्स पे, अभी सब पे बनाएंगे, जितने भी सब्जेक्ट में पॉसिबल हो पाएंगे, जितने भी टॉपिक्स पॉसिबल हो पाएंगे उतने टॉपिक्स पे हम लोग रिवाइज करेंगे, रिवीजन करेंगे। आप लोग जो बताओगे उस पर रिवीजन कर लेंगे।
चलो अभी हम लोग करते हैं इस वाले क्वेश्चन को। सो देखते हैं क्या है ये question. In the given figure T P and T Q are two tangents. अब इस जो फिगर हमें गिवन है ये वाला, इसमें T P and T Q दो टेंजेंट्स हैं। हमें दिख भी रहा है कि दो टेंजेंट्स ऐसे बनी हुई हैं, एक सर्किल है और उस पर दो टेंजेंट्स ऐसे बना दी गई हैं, एक पॉइंट से ऐसे, एक पॉइंट से दो टेंजेंट बना दी गई हैं। तो ये हमको कुछ ऐसा गिवन है यहाँ पे। ठीक है, आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन को। फिर हमें आगे गिवन है विथ सेंटर ओ, सर्किल का जो सेंटर है सेंटर ओ है, touching at A and C respectively. अच्छा, जो टेंजेंट है वो ए और सी पॉइंट पे टच कर रही है, ये हमें गिवन है। फिर हमें और क्या गिवन है, angle B C Q is equal to 55 degree. So angle B C Q हमारा कौन सा है, एंगल बी सी क्यू है ये, ये एंगल हमको दिया हुआ है 55 degree. So angle B C Q is equal to 55 degree. और हमें क्या दिया हुआ है, angle B A P is equal to 60 degree. Angle B A P, this angle is equal to 60 degree. So ये एंगल हो गया 60 डिग्री। ठीक, तो हमें फाइंड क्या करना है, first we have to find angle O B A and O B C. So first we have to find, जो फाइंड करना है उसको मैं अलग कलर से मार्क कर रहा हूँ। सो हमें फाइंड क्या करना है, angle O B A, O B A मतलब एक ये वाला एंगल हमें फाइंड करना है, ये कितना होगा, और हमें दूसरा फाइंड करना है ओ बी सी, यानी कि एक ये वाला एंगल हमें फाइंड करना है कि ये वाला एंगल कितना होगा। सो ये दोनों एंगल्स हमें फाइंड करने हैं। अब थोड़ा दिमाग लगा के सोचो कि यहाँ पे हम ये कैसे निकाल सकते हैं। सोचो, थोड़ा सोचो कैसे निकाल सकते हैं ये। देखो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, हमें पता है कि ये और ये रेडियस हैं इस सर्किल के, और ये और ये, ये भी रेडियस हैं सर्किल के, सारे रेडियस हैं। तो मतलब कि ये आपके बराबर साइड्स हैं, ये वाले साइड्स जो हैं बराबर के साइड्स हैं। तो हम यहाँ पे एक चीज़ कह सकते हैं, we can say that O C is equal to O B is equal to O A. ये क्या है, सारे ही रेडियस हैं इस सर्किल के। ठीक, ये हमें दिखाई दे रहा है। तो हम यहाँ पे ये कहेंगे that triangle O B C and triangle O A B are isosceles. ये दोनों ही ट्रायंगल्स क्या होंगे, आइसोसेलीस होंगे। क्यों? बिकॉज इस ट्रायंगल के दो दो साइड्स क्या हैं, सेम है। तो ऑब्वियसली जितना एंगल आपका ये होगा उतना ही एंगल आपका ये होगा, और जितना एंगल आपका ये होगा उतना ही एंगल आपका ये होगा। तो दोनों एंगल्स भी सेम होंगे। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हमें कोई भी एक एंगल पता लग जाए, अ, एक ट्रायंगल का कोई भी एक एंगल पता लग जाए, तो दूसरा वाला एंगल भी उतना ही होगा, उतनी, उसी के बराबर होगा। ठीक, तो हम यहाँ पे किसी भी एक एंगल को पहले फाइंड करेंगे, और कौन से वाले एंगल को फाइंड करेंगे, नीचे वाले एंगल को और ये वाले एंगल को। देखते हैं कैसे फाइंड होगा। मैं यहाँ पे हम्म, मैं यहाँ पे दूसरे कलर से मार्क कर देता हूँ, यहाँ पे मैं ऑरेंज कलर का यूज़ करता हूँ। तो हमें ये एंगल फाइंड करना है, एक ये वाला और एक ये वाला। अगर ये पता लग जाएंगे हमें एंगल्स तो हम बाकी फिर आगे प्रोसीड कर सकते हैं। अब ये कैसे फाइंड करोगे, देखो यहाँ पे हमें ये पता है, एक प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी ना टेंजेंट और सेकेंड प्रॉपर्टीज में फर्स्ट प्रॉपर्टी, दैट जो रेडियस होता है, रेडियस जो होता है वो हमारे, अ, सर्किल में, अ, सर्किल के टेंजेंट से 90 डिग्री पे होता है। तो यहाँ पे जो रेडियस है, मैं इसको हटा रहा हूँ, देखो यहाँ पे जो रेडियस है वो आपके सर्किल के, अ, टेंजेंट से 90 डिग्री पे होता है। मतलब कि ये वाला जो एंगल है ये, ये 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री है। उसी तरह ये भी इधर का भी 90 होगा और ये भी 90 होगा। मतलब कि जो रेडियस है और टेंजेंट है ये आपस में 90 डिग्री पे दोनों के हैं। तो यहाँ पे मैं ये हटा दे रहा हूँ, अब देख लो, तो रेडियस और टेंजेंट 90 डिग्री पे हैं, ये हमने फर्स्ट प्रॉपर्टी पढ़ा था। तो ये आपका प्रॉपर्टी है that tangent and radius are at 90 degree from each other. तो ये 90 डिग्री हो गया। अब ये 55 है, ये 90 है, पूरा एंगल 90 इतना 55, तो ये बचा हुआ एंगल कितना होगा, 90 माइनस 55 करके हम इसको निकाल सकते हैं। ये हो जाएगा आपका 90 माइनस 55, कितना बचेगा ये 35, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। उसी तरह इधर साइड अगर हम निकालें तो ये कितना आ जाएगा, 90 माइनस 60 करो, नीचे साइड वाला एंगल देखो, 90 माइनस 60 करो, ये आ जाएगा आपका 30 डिग्री, ये 30 डिग्री आ गया। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि हमने किया क्या है। तो हम पहले तो कहेंगे सिंस, सिंस टेंजेंट्स या tangent is perpendicular to radius, ये थ्योरम है हमारी, ये प्रॉपर्टी है ये, तो हम कह सकते हैं दैट एंगल, पहले हम देखेंगे कौन सा एंगल, ये वाला बी या O C B, angle O C B is equal to 90 minus 55, और ये माइनस करके कितना हमारा आ गया 35 degree. So angle O C B कितना आ गया 35, और हमें क्या निकल आएगा यहाँ से, एंगल ओ ए बी, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 90 माइनस 60, नीचे वाला जो एंगल है तो 90 माइनस 60 करेंगे, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 30 डिग्री, ठीक है। अब, अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए एंगल ओ बी ए और ओ बी सी। अब ओ बी ए और ओ बी सी कैसे निकालोगे, देखो ये एंगल आ गए 35 और 30 मैंने लिख भी दिए अंदर। अब हमें ये वाला एंगल चाहिए, तो ये एंगल कैसे आएगा, देखो इस एंगल के लिए क्या करो, एक मिनट, हम्म, इस एंगल के लिए क्या करो, देखो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, अब ये जितना 35 है यही एंगल ये वाला होगा, तो यानी कि ये भी आपका हो जाएगा 35, और ये जो नीचे आपका एंगल है 30, इतना ही सेम एंगल ये होगा, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 30 डिग्री। सो बेसिकली यहाँ पे हम क्या कहेंगे, जो आंसर हमारा हो जाएगा, हमारा आंसर होगा angle O B A, first part का आंसर लिखेंगे यहाँ पे, angle O B A is equal to, O B A कौन सा एंगल है, ये वाला, ये वाला, this is equal to 30 degree. Reason क्या हो जाएगा, it is a isosceles triangle. और angle O B C, O B C कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा 35 डिग्री, ठीक। सो इसके बाद अब हम निकालते हैं सेकेंड पार्ट को। सो सेकेंड पार्ट हमारा यहाँ पे मैं निकाल देता हूँ। सेकेंड पार्ट में हमें निकालना है angle A O C. A O C कौन सा एंगल है, ये वाला बड़ा वाला एंगल। अब एंगल ए ओ सी के लिए सोच के देखो कौन सा प्रॉपर्टी लगेगा। एक हमने प्रॉपर्टी पढ़ा था, angle formed at the centre is twice the angle formed at circumference. तो ये जो ए ओ सी है, ए ओ सी है, ये किसका ट्वाइस होगा, ये इस पूरे एंगल का ट्वाइस होगा। ए ओ सी वाला एंगल जो ऊपर एंगल बन रहा है टॉप पे, उसका ट्वाइस होगा। सो यहाँ पे हम कह सकते हैं that angle A O C is equal to two into, is equal to two into angle B. अब एंगल बी जो है, जो ऊपर वाला ये एंगल है, ये एंगल पूरा कितना है, 35 प्लस 35 कर लो, तो 35 प्लस 30 कर लोगे कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा एंगल बी पूरा अगर निकालोगे तो ये दोनों ऐड करोगे ना, 35 30 जो ऊपर मैंने एंगल बी के पास लिखे हैं, यहाँ पे लिखे हैं ये दोनों, तो इन दोनों को ऐड कर लो, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 65। तो टू इंटू सिक्सटी फाइव कर लो, टू इंटू सिक्सटी फाइव जैसे ही करोगे ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका angle A O C is equal to one thirty degree, one thirty degree. Obviously इतना आंसर आ जाएगा इसका। इसके बाद लास्ट पार्ट हमारा क्या है, एंगल ए टी सी हमको निकालना है। सो एंगल ए टी सी के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे, देखो ए टी सी कौन सा एंगल है, ये वाला, पहले तो देख लो, ये वाला एंगल हमको निकालना है अभी। अब इस वाले एंगल के लिए हम क्या कर सकते हैं, देखो यहाँ के लिए कोई भी सर्किल का प्रॉपर्टी बेसिकली नहीं लगेगा बिकॉज ये सर्किल के बाहर का एंगल है। यहाँ के लिए हमारा यहाँ पे थ्योरम लगेगा कि देखो किसी भी क्वाड्रिलेटरल के एंगल्स का सम होता है और टोटल सम होता है 360 डिग्री, ठीक है, इस पे, अ, तो एग्री करोगे आप सब लोग। तो ये वाला एंगल हम निकाल चुके हैं कि ये कितना आया है, ये आया है 130 डिग्री, ये आ गया हमारा 130 डिग्री।
ये एंगल हमारे हैं 90 डिग्री, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं in quadrilateral, in quadrilateral A T C O, A T C O वाले क्वाड्रिलेटरल में अगर हम सारे एंगल्स का सम निकालें, एंगल ए टी सी ले लें, बाहर वाला एंगल, ये वाला एंगल अगर ले लें, angle A T C plus हम सारे एंगल्स का सम कर लें, तो यहाँ पे हम एंगल्स ले लेते हैं 90, एक ये 90 डिग्री है, एक ये 90 डिग्री है एंगल सी के पास, प्लस 90 प्लस 130, तो ये इक्वल टू आ जाएगा 180 के। बस क्या करो, 180 नहीं सॉरी 360 के, 360 के। तो क्या करो, सारे एंगल्स का सम करके 180 में, अ, 360 में से माइनस कर दो, तो 90 90 करोगे एट 180 आएगा, 180 माइनस हो जाएगा, बचेगा 180। 180 में से 130 भी जाके माइनस कर दो तो कितना बचेगा, सो एंगल ए टी सी हमारा जो आएगा, आ जाएगा वो angle A T C will be equal to 180 minus 130, so angle A T C आ जाएगा हमारा 50 डिग्री, एंगल ए टी सी आ जाएगा हमारा 50 डिग्री। सो आई होप ये वाला क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा आप लोग को। 130 प्लस 90 प्लस 90, यस, आप इन सबको प्लस करके 360 में से माइनस कर दो तो ये आ जाएगा 50 डिग्री, माइनस कर लो, इतना आंसर आ जाएगा। सो आई होप ये वाला क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अगर किसी को क्वेश्चन नहीं समझ में आया तो आप लोग मुझे बता सकते हो, बट आई होप सबका आ गया होगा अभी। Yes sir, all your videos are very good and helpful to us. चलो बेटा अच्छी बात है अगर आपके लिए हेल्प हो रहा है। पर्पज़ यही है इन वीडियोस का कि आपका हेल्प हो, आपको समझ में आना चाहिए, आपका हेल्प हो, आपके एग्जाम्स अच्छे हो, बस यही पर्पज़ है इन वीडियोस का। Sir I have send you questions और your on your email. ठीक है, मैं उन क्वेश्चंस को देख लूँगा, बट उन क्वेश्चंस को हम लोग अगले LiveStream में अभी सॉल्व करेंगे, ठीक है। अगर सर्कल से रिलेटेड क्वेश्चन है तो अगले LiveStream में हम उन क्वेश्चंस को ज़रूर लेंगे। सप्लीमेंट्री ऑल्सो, हाँ सप्लीमेंट्री वाला थ्योरम नहीं लगा सकते, वो सिर्फ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल्स के लिए होता है, ठीक है। थैंक्स। रिपीट, अब बेटा एक बार आप इसको देख लो, रिपीट करने की वजह से मुझे नहीं लगता ज़रूरत है, इजी तो है, एक बार आप फिर से आप एक बार इसको रिकॉल कर लो, आपको समझ में आ जाएगा ये। सर सीकेंट प्रॉपर्टी बताओ, सीकेंट प्रॉपर्टी, चलो ठीक है, एक बार मैं प्रॉपर्टीज़ को बता देता हूँ, बता के देता हूँ आपको, रिवाइज करा देता हूँ जल्दी से एक बार कि हम लोगों ने अभी तक क्या देखा है।
Next question sir, next question तो बेटा अब अगली LiveStream में मिलेगा। चलो इतने ही क्वेश्चंस थे अभी के लिए। अभी जितने आपके प्रॉब्लम वाले क्वेश्चंस हैं, आप लोग एक काम करना, आप लोग को मैं अपना मेल बता रहा हूँ, आप लोग अपने प्रॉब्लम्स जो भी आएँ, अभी तो थोड़े क्वेश्चंस खुद से लगा के देखना, जितने भी प्रॉब्लम्स आते हैं वो प्रॉब्लम्स आप इन, अ, इस ईमेल पे आप मुझे भेज सकते हो, ठीक। इस ईमेल पे आप प्रॉब्लम्स भेज सकते हो, क्वेश्चन अगर सॉल्व किए हैं तो सॉल्व करके भेज सकते हो। प्रॉब्लम्स बेसिकली आप भेजना, अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता है पहले तो खुद लगा के देखना, नहीं आता है तो आप इस पर मुझे प्रॉब्लम्स भेज सकते हो इस ईमेल पे। मैं उन क्वेश्चंस को अगले LiveStream में ले, अ, लेने की कोशिश करूँगा और सारे क्वेश्चंस सॉल्व करने की कोशिश करूँगा यहाँ पे, ठीक है। तो कोई कह रहा था कि सर बता दीजिए एक बार, चलो हम देख लेते हैं जल्दी से, रिकॉल कर लेते हैं कि अभी तक हमने यहाँ पे क्या-क्या देखा है इस LiveStream में। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने देखा था, हम्म, सबसे पहले हमने देखी थी ये सारी रिड्यूस सिलेबस, उसके बाद फिर हमने देखा था कि सर्किल क्या होता है, उसके बाद हमने यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ की बात की थी। पहला हमारा ये वाला प्रॉपर्टी था एंगल प्रॉपर्टीज़ में, दैट सेंटर वाला एंगल ट्वाइस होता है सरकमफ्रेंस वाले एंगल के। फिर हमारी सेकंड प्रॉपर्टी थी ये वाली कि angles formed in the same segment are equal, same segment में बनने वाले एंगल्स इक्वल होते हैं, और एंगल सेमी सर्कल में जो बनता है वो 90 डिग्री होता है। फिर साइक्लिक प्रॉपर्टीज़ में ये था कि जो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता है, सर्कल के अंदर एक क्वाड्रिलेटरल बनता है, उसके ऑपोजिट एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है, ये हमने देखा था। फिर हमने ये भी देखा था कि जो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होगा उसके जो एक्सटीरियर एंगल होगा उसका वो ऑपोजिट इंटीरियर एंगल्स के बराबर होगा, ऑपोजिट इंटीरियर एंगल के बराबर होगा, एस नहीं एंगल के बराबर होगा। फिर छठा प्रॉपर्टी हमने ये देखा था कि टेंजेंट और रेडियस जो भी हम बनाते हैं सर्कल के, उनके बीच 90 डिग्री का एंगल होता है। सेवेंथ प्रॉपर्टी ये था कि जब भी हम एक एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट ड्रॉ करेंगे सर्कल पे, उन टेंजेंट का लेंथ जो होगा इक्वल होगा, ठीक। अभी तक ये यूज़ नहीं पड़ा और इसका एंगल निकालने में यूज़ नहीं पड़ता है जनरली, बट अगर लेंथ पूछता कहीं पे तो शायद हम इसका यूज़ करते हैं कि जो लेंथ होगा टेंजेंट का फ्रॉम द सेम पॉइंट ये बराबर होता है, ठीक। फिर इसके बाद एट्थ प्रॉपर्टी हमारा ये था दैट अगर हम एक लाइन बनाए सर्कल पे टच होती हुई और उससे दो कॉर्ड्स बना दें, तो जो एंगल कॉर्ड और टेंजेंट के बीच बनेगा, जो एंगल कॉर्ड और टेंजेंट के बीच बनेगा वो ऑल्टरनेट सेगमेंट के करस्पॉन्डिंग एंगल या करस्पॉन्डिंग ऑल्टरनेट सेगमेंट के एंगल के बराबर होगा, मतलब दूसरे वाले सेगमेंट में जो एंगल बन रहा होगा उसके बराबर होगा। देख लो फिगर में, अगर कॉर्ड और टेंजेंट के बीच एंगल एक्स है तो वो अंदर वाले एक्स के बराबर हो गया, मतलब अंदर वाले एंगल के बराबर हो गया। और अगर इधर वाला लेफ्ट वाला वाई लोगे, वो एंगल लोगे, तो वो ऑल्टरनेट सेगमेंट, मतलब ऑल्टरनेट वाले एंगल के अंदर वाले सेगमेंट में बराबर होगा। अंदर वाले पार्ट में, जो अंदर वाले ट्रायंगल में जो वाई एंगल होगा उधर वाला उसके बराबर वो होगा।
तो ये आपके सारे थ्योरम्स थे। बेसिकली इतना आपका पूरा सर्किल चैप्टर है। सर्किल चैप्टर देखो मैंने कहा था कि थोड़े से में निपट जाएगा और थोड़े से में निपट गया है। ये आपका पूरा सर्किल चैप्टर है, इतना ही है पूरा सर्किल चैप्टर। अगर चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, आ, बाद में काम आएगा एग्जाम टाइम पे। इतनी सारी प्रॉपर्टीज़ हैं, अगर प्रॉपर्टी समझ में आ गई हैं तो बस सर्किल चैप्टर के लिए ना बस इतना सा बस आपको देखने की ज़रूरत है। एक झलक मारोगे आपको सारी प्रॉपर्टीज़ दिमाग में रिवाइज हो जाएंगी। ओवरऑल आपका पूरा सर्किल चैप्टर इतने में ही लिमिटेड है और बाकी इतना कर लोगे तो आपका सर्किल चैप्टर अच्छे से हो जाएगा।